हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class eight history chapter 1 के नोट्स। नोट्स तो नहीं है, एक्चुअल मैं आपको डिटेल्ड चैप्टर इस वीडियो में कराने वाला हूं। डिटेल्ड का मतलब है एक एक लाइन समझाने वाला हूं, क्या हुआ कैसे हुआ। बहुत ही प्यारी कहानी है, आप सिर्फ बैठ के ये वीडियो देखो आराम से, और मैं वीडियो के एंड में आपसे कुछ सवाल पूछूंगा, आपको लिटरली मजा आने वाला है इस कहानी के अंदर। मतलब कुछ कहानियां देखो, पर्सनली मेरा भी इंटरेस्ट रहता है, लेकिन हिस्ट्री के टॉपिक में है ना, कुछ टॉपिक्स तो ऐसे होते हैं जिनमें मजा आ जाता है, कुछ ऐसे होते हैं बोरिंग से। तो ये बोरिंग वाला चैप्टर नहीं है आपका, ये बहुत मजा आ जाएगा इसमें। तो चैप्टर का नाम है Mughal emperor and their early resistance, यानी कि मुगल के राजा, मुगल सम्राट। एक जैसे हिंदू धर्म में अलग अलग राजा हुए ना, नाम सुने होंगे शिवाजी का, महाराणा प्रताप का, ऐसे अलग अलग राजा हुए हैं। तो उनके जो है ना, वैसे ही जो है एक मुगल नाम का भी एक साम्राज्य बना इंडिया के अंदर। मतलब इंडिया के नहीं थे ये लोग, बाहर से आए थे इन्वेड करते हुए, और इंडिया में आके कब्जा करा, राजपाट बनाए, ताजमहल बनवाया था इनके इनके ही वंशजों ने, मुगलों ने ही। तो ऐसी जो है ना इनके कहानी हमें जानने को मिलेगी इस वाले चैप्टर में। और ख़ास तौर पे हम फोकस करेंगे देयर अर्ली रेजिस्टेंस पे, यानी उनके शुरुआती प्रतिरोध के ऊपर। शुरुआती प्रतिरोध का मेरा मतलब है यहाँ पे कि जैसे कोई भी राजा बाहर से अटैक करता है तो हम लोग क्या करते हैं, अपने आप को डिफेंड करते हैं ताकि वो हमारी ज़मीनों को ना हथिया ले। ये वैसा ही हो जाता है जैसे अगर आपके घर में कोई बाहर का बंदा आके कब्जा करने की कोशिश करता है तो आप क्या करते हो, आप उसके साथ मार कुटाई करते हो, है ना। वैसा ही हुआ था उस टाइम में भी, और उसी को हम कहते हैं अर्ली रेजिस्टेंस। तो उसी कहानी के बारे में, मुगलों ने कैसे इंडिया में एंट्री ली, क्या क्या लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी उनको यहाँ पे सर्वाइव करने के लिए, वो सारी कहानी इस चैप्टर के अंदर मिलने वाली है। चलो शुरू करते हैं वीडियो को। बहुत ही प्यारी और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। देखो वीडियो बड़ी हो जाती है यार, क्योंकि डिटेल में कराने में अलग ही सुकून सा भी मिल जाता है और आपको डिटेल में सीखने को भी मिलता है, लेकिन वीडियो लेंथ बढ़ जाती है और कुछ स्टूडेंट्स सोचते हैं कि सर बोरिंग वीडियो बना रहे हो। तो देखो भाई, अगर समझना है अच्छे से हर कहानी को तो डिटेल में समझना पड़ता है, ऐसे आधा उधा समझने से कुछ मज़ा नहीं आता हिस्ट्री में, कभी भी मज़ा नहीं आएगा तुमको। चलो कहानी समझनी शुरू करते हैं आपसे। और मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको class 8 हिस्ट्री के बाकी चैप्टर्स भी समझने हैं, उनके क्वेश्चन आंसर की वीडियो देखनी है, उनके एमसीक्यू, उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर इनकी वीडियोस आपको देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, या जब वीडियो खत्म होगी ना वहाँ पर भी आ जाएगी प्लेलिस्ट स्क्रीन पर अपने आप ही, तो वहाँ से आप देख सकते हो। और अगर आपको ये सारी चीज़ें लिखी हुई चाहिए तो वेबसाइट बता देता हूँ, C C L chapter dot com. Google पे जाके सर्च करना आपको C C L chapter dot com और एक वेबसाइट आएगी। इस वेबसाइट में आपको जो है class 8 हिस्ट्री के नाम से एक सेक्शन मिल जाएगा अलग से, तो उसमें जो है आपको सारी चीज़ें लिखी हुई मिलेगी, हर एक चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे। नोट्स के नाम पे नोट्स भी मिलेंगे आपको और साथ में जो है डिटेल्ड चैप्टर भी मिलेगा, ठीक है। तो डिटेल्ड चैप्टर मैंने अभी जो पढ़ा रहा हूँ ये डिटेल्ड चैप्टर आप अपनी बुक से मैच करोगे ना, क्योंकि डिजिटल पीडीएफ नहीं आई है तो इस वजह से मेरे को ऐसे लिख के पढ़ाना पड़ रहा है आपको, नहीं तो मैं डिजिटली ऐसे बुक से पढ़ाता और भी ज़्यादा फोटो वोटो दिखा के और भी मजा आता आपको, बट कोई ना, इसमें भी बोरियत नहीं मिलने वाली आपको बिल्कुल भी। अब शुरू करते हैं कहानी को। Babur laid the foundation of Mughal dynasty in 1526 AD। मुगलों का राज कब हुआ शुरू? तो ये बड़ा सवाल था, क्योंकि देखो एक टाइम आता है जब हर जगह पे मुगल मुगल हो रखे थे। हर जगह पे का मतलब है मेरा ऑलमोस्ट पूरे इंडिया के ऊपर मुगलों का राजपाट चल रहा था। तो वो जो है ना, वो तो एक पीक टाइम हो गया, बहुत ही गोल्डन टाइम हो गया मुगलों के लिए। लेकिन शुरुआत कहाँ से हुई थी? वो हुई थी बाबर से। शुरुआती व्यक्ति जो इंडिया में इन्वेड करके भारत में आया और इसने भारत पे कब्जा करा, शुरुआत करी अपनी डायनेस्टी की, मुगल डायनेस्टी की। और ये तारीख जरूर ध्यान रखना तुम, 1526 एडी। जो काम की तारीखें होंगी ना वो बता दूंगा मैं, सारी तारीखें याद करने की जरूरत तो नहीं होती हिस्ट्री में, मेन मेन तारीखें ध्यान होनी चाहिए तुमको, ठीक है। तो मुगलों की जो डायनेस्टी थी उसकी शुरुआत हुई थी बाबर के द्वारा। But the Mughals had to face stiff resistance from the local Indian power from the very beginning. लेकिन हुआ क्या, हमला तो हो गया भारत में, शुरुआत भी हो गई, लेकिन इन्होंने जो है अपना राजपाट जो बढ़ाने की कोशिश करी तो इंडियन जो लोकल इंडियंस थे, लोकल इंडियन का मतलब है लोकल लोग यार, भारतीय लोग, छोटे मोटे राजा खुटरू पुटरू, उन लोगों ने भी इनको रोकने की पूरी कोशिशें करी, दमखम लगाया। इन 1527 यानी अगले ही साल राणा सांगा सिंह, Rana Sangram Singh resisted Babur in the battle of Khanwa. Khanwa की मतलब ये जो लड़ाई है ना, इनके नाम है वो बैटल ऑफ खानवा, खानवा की, खानवा का युद्ध। अब जो है ना क्या हुआ, राणा संग्राम सिंह ने जो है ना खानवा का युद्ध लड़ा 1527 में, यानी अगले ही साल, क्योंकि ये लोग अपनी सल्तनत बढ़ाने के चक्कर में थे और वो बढ़ने वाली थी नहीं, क्योंकि राजाओं को हराना था, लड़ाइयाँ मचेंगी। अब अब देखते जाओ, लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ पूरे चैप्टर में इसमें। Babur successor Humayun was expelled from India by Sher Shah Suri. अब हुआ क्या, लड़ाई हुई और लड़ाई के दौरान शेरशाह सूरी को जो है, शेरशाह सूरी ने जो है ना हिंदुस्तान से उनको बाहर निकाल दिया। किसको? बाबर के उत्तराधिकारी थे ये हुमायूं। तो अब देखो क्या होता है लड़ाइयों में, ऐसा नहीं होता कि तुम सोचो कि बाबर भैया जवान आया था और बुढ़ा होके मरेगा, ऐसा कुछ नहीं होता। पता लगे 2 साल का राजा बना, तीसरे साल गर्दन जमीन पे पड़ी मिले, तो ऐसा चलता है लड़ाइयों के दौरान में। अब वही हुआ, इसका जो है ना जो सक्सेसर था, ये वर्ड सुनने को मिलता रहेगा तुमको, सक्सेसर होता है वंशज, यानी कि जैसे पिता का बेटा होता है वैसे वाली बात है ये। तो बाबर का जो बेटा था हुमायूं, हुमायूं को ने लड़ाइयां लड़ी और शेरशाह सूरी ने उसको बाहर भगा, भगा दिया, निकल हमारी सल्तनत से, तुम कर क्या रहे हो इधर भारत की जमीन पर।
उसके बाद हेमचंद्र विक्रमादित्य, ये भी एक सम्राट था इंडिया का, tried to re-established the Hindu empire by defeating the Mughal from Delhi and Agra. Delhi और आगरा की जो जमीनें थी, दिल्ली आपको पता होगा कैपिटल है अभी इंडिया की, आगरा जहां पे ताजमहल बना हुआ फिलहाल के लिए, तो ये दोनों ही जगह पे जो है मुगलों का राजपाट चल रहा था अभी भी। लेकिन जो हेमचंद्र विक्रमादित्य थे, जिसको हम हेमू के नाम से जानते हैं, मतलब मैंने इतने सारे राजाओं की कहानी पढ़ी है और पढ़ाई है, लेकिन ये बंदा, ये राजा हेमचंद्र विक्रमादित्य अलग ही लेवल पे था। तुमको कहानी पढ़ने को मिलेगी, जब समझ में आएगा ना तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसके जो कह सकते हो कि इनकी जो वीर गाथाएं सुन के डर लग जाता भाई अलग से ही। तो ये वैसे ही व्यक्ति थे, कुछ ही, कुछ ही योद्धा हुए हैं ऐसे, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे थे, दो चार ही हैं ये गिने चुनों में। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने हिंदू एम्पायर को, यानी हिंदुओं का जो साम्राज्य था उसको वापिस से मुगलों को हरा दिया और वापिस से एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। Rani Durgavati, Maharana, Maharana Pratap did not accept the suzerainty of the Mughal. उसके बाद में ये जो कुछ रानी थी, रानी दुर्गावती थी, महाराणा प्रताप था, इन्होंने भी जो है इनको पूरी कोशिशें करी, भगा दो भैया इंडिया से, इंडिया में तुम्हारी नहीं चलने वाली। इन मुगलों ने क्या प्लानिंग करी थी पता है, इन्होंने जो है ना डिसाइड किया था कि हम जो है राजाओं को डरा डरा के, धमकियां दे दे के उनसे जो है अपना आधिपत्य स्वीकार करवाएंगे, यानी कि ऐसे बोलचाल में ही कब्जा मान लिया जाएगा बिना लड़ाई के, वो वाली बात थी। लेकिन इन्होंने मना कर दिया सीधा सीधा कि महाराणा प्रताप ने, रानी दुर्गावती ने कि ऐसे कैसे मान ले, तुम होते कौन हो यहाँ पे। Maharana Pratap remained a for formidable challenge to Akbar throughout his life. अब महाराणा प्रताप ने जो है ना इतना खतरनाक लड़ाइयां लड़ी, चैलेंजेस फेस करने पड़े मुगलों के खिलाफ में, खास तौर पे अकबर के लिए। अकबर का शासनकाल था, यानी कि जो हुमायूं की हम बात कर रहे थे ना, यानी बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का बेटा अकबर, ठीक है। ये पूरी चेन है कि इनकी लाइफ चेन, मतलब बेटा, पिता, बाबू, दादा कौन था इनका, वो सारी हमें पता लग जाएगी अभी थोड़ी देर में, टेंशन मतलब सारी चीजें क्लियर होती चलेंगी तुम्हारी। अब इसने जो है लड़ाई लड़ी, अकबर ने बहुत कोशिशें करी इसको हराने की, बट एट the end हारना ही पड़ रहा था। अब देखो ये कहानी है ना, अभी तो हम राउंड ऑफ देख रहे हैं कि चैप्टर में क्या-क्या चीजें मिलेंगी, अब फिर डिटेल में करेंगे इन सारी चीजों को। इन द प्रेजेंट चैप्टर, इस वाले चैप्टर में we will make a detailed study of Mughal emperor and the initial resistance against them. ये जो रेजिस्टेंस, ये युद्धों की हमने कहानी देखी है ना, इनके बारे में हम डिटेल में अभी पढ़ेंगे इस चैप्टर में। स्पेशली हेमू, हेमचंद्र विक्रमादित्य के नाम से हम इसको जानते थे, रानी दुर्गावती और महाराणा प्रताप। अब ये महाराणा प्रताप और हेमचंद्र विक्रमादित्य, इनकी कहानी आपके रोंगटे खड़े करने वाली है। हाँ, रानी दुर्गावती की कहानी भी बोरिंग नहीं है, बहुत ही अच्छी कहानी है। अब सारी कहानियां हम समझने वाले हैं इस चैप्टर में, और कुछ नहीं मिलेगा फालतू का, ठीक है। सिर्फ तीन राजाओं की खास तौर पे कहानियां मिलने वाली हैं।
इन 1526 एडी, यानी कि वो शुरुआती लम्हा जब बाबर ने भारत पे कब्जा करने की कोशिश करी थी, शुरुआत करी थी मुगल एम्पायर की। The political condition of India was not good. Political condition होती है कि राजपाट वाला जो सिस्टम था ना इंडिया का, बहुत बिगड़ा पड़ा था, आपस में बजाए जा रहे लोग। India was divided into small states, India जो है छोटी छोटी सल्तनतों में बटा पड़ा था, ऐसे कोई अखंड राजा नहीं था। The ruler of these states were jealous of one another and keeping fight. ये वैसा ही होता हो जाता है जैसे गांव में ना भाई भाई आपस में लड़ते रहते हैं कि तूने मेरी जमीन हथिया ली, तूने मेरी डोल काट ली, तूने ये कर दिया। ये वैसा ही था। यहाँ पे राजा इतने सारे भरे पड़े थे कि पता ही नहीं है कौन किसको, आपस में पीटे जा रहे हो, उसने उसको पीट दिया, उसने उसको पीट दिया, और केस नहीं चलते थे पहले की तरह। जैसे आजकल होता है ना कि लड़ाई मच गई तो कोर्ट में चल जाओ, नहीं पहले कोर्ट वोर्ट नहीं था, पहले तो सीधा मार काट से निपटारा होता था। Which was taken advantages by the Zahiruddin Muhammad Babur, ये उसका पूरा नाम है। तो इसने जो है ना क्या करा, इसने इसी मौके का फायदा उठाया जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने, the descendant of Timur and Genghis का। अब तैमूर का जो शासन था, अब ये शायद आपने पिछली क्लास में पढ़ा होगा इसके बारे में, I think so. तो जैसे ही तैमूर का शासन राजपाट कमजोर होने लगा, जंगिस खां का कमजोर होने लगा, उस टाइम पे इसने एंट्री मारी। Babur laid the foundation of Mughal dynasty in India by defeating Afghan Sultan Ibrahim Lodi of Delhi in the first battle of Panipat 1526 AD. ये तारीख जरूर याद रख लेना। तो 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई होती है, हरियाणा में ही है पानीपत। ये पानीपत से कौन कौन है कमेंट करना जरूर से, ठीक है। तो अगर किसी को याद होगा तो वो पता लग जाएगा। हम भी जान, जानना चाहते हैं ना कि कौन कौन देख रहा है यहाँ से, है ना। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट जो हरियाणा के आएंगे हम उनसे पूछते रहेंगे आपसे भी, ठीक है। तो 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई होती है इब्राहिम लोदी और उनका जो राजा था, मुगलों का राजा यानी बाबर के बीच में। अब ये लड़ाई काफ़ी खतरनाक थी, इसकी, इसका सिनेरियो कुछ ऐसा था, प्लान तो अच्छा खासा था, लड़ाई होने वाली थी, जीत भी जाते ये लोग, बट गड़बड़ियां हो गई, इंटरनल गड़बड़ियां, और जिसके चलते ये युद्ध हार गए। और बाबर ने जो है दिल्ली, ये मुगलों का इब-, इब्राहिम लोदी का राजपाट चल रहा था उस टाइम पे, तो इसको हरा दिया, मार दिया गया। और उसके बाद में बाबर ने मुगल डायनेस्टी इंडिया में एस्टेब्लिश करी, दिल्ली के, दिल्ली सल्तनत थी पहले वो, ठीक है ना, दिल्ली सल्तनत को खत्म कर दिया और मुगल डायनेस्टी बनाई गई। फिर ruler of the dynasty ruled over Delhi for a long time, क्योंकि पहली जगह थी वहां पे महल वहल बनाए होंगे इन्होंने, तो वहां पे काफ़ी लंबे अरसे तक इन्होंने राजपाट वहाँ पे च-, संभाला, होल्ड करके रखा उस जगह को, क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह भी थी। अब Mughal Emperors के बारे में पहले जान लो कि कौन-कौन उनके सक्सेसर कैसे कैसे हुए हैं, यानी कि कौन पिता था, कौन उसका बेटा था, कौन उसका बेटा, ऐसे, ठीक है। बाबर, उसके बाद हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और सक्सेसिव 11 मुगल रूलर्स। ये तो फालतू थे, धरती पे बोझ थे ये तो।
अब देखो मतलब धरती पे बोझ का मतलब है ये कुछ करा वरा नहीं इन्होंने, कुछ बस का था नहीं इनके। अब देखो बाबर ने, देखो मैं बता रहा था ना कि दो चार साल राज करेंगे और पांचवें साल मुंडी कटी पड़ी मिलेगी उनकी कहीं पे, वही हाल चल रहे थे। बाबर ने 1526 से 30 तक राजपाट संभाला, 30 से 40 तक हुमायूं, और फिर 1555 से 56 तक आया था। अब अकबर ने 1556 से 1605, अब आप बोलोगे भाई ये बीच में कहाँ चला गया 40 से 55 तक, है ना, 15 साल कहाँ छुट्टी मनाने चला गया था। हुआ क्या था, हुमायूं को किसी राजा ने जो है भगा दिया था पीट पीट के, जिसको हम हेमू के नाम से जानते हैं, और हिंदू साम्राज्य की स्थापना करने के चक्कर में उसने जो है इसको पीटा, भगा दिया इसको इंडिया से, तो बीच का राजपाट इसका छिन गया था बेचारे का। फिर वापिस अटैक करा और फिर वापिस कब्जा करा था इसने। अब देखो अकबर ने 1556 से 1605 इसका राजपाट, अकबर की कहानी, अकबर बीरबल की कहानियां तुमने देखी होंगी ना, तो ये लंबे अरसे तक इसने राजपाट चला, इसका टाइम सबसे बढ़िया टाइम माना जाता है मुगलों के दौरान। फिर जहांगीर आया 1605 से 27, फिर 27 से अट्ठावन शाहजहां, और ऐसे ही जो है सत्रह सात अट्ठारह सौ सत्तावन में एक रिवॉल्यूशन हुआ, और उसके बाद में अंग्रेजों ने इनको उड़ा दिया, पूरा मुगल एम्पायर को गायब ही कर दिया, विलुप्त कर दिया। अब सबसे बड़ा सवाल तो यही उठता है यार, ये जो मुगल मुगल हम करे जा रहे हैं, मुगल थे कौन, हु वर मुगल्स। तो मुगल्स के बारे में जान लेते हैं, मुगल थे कौन। Mughals were the originally from Central Asia. Asia जो है ना एक महाद्वीप है कह सकते हो, जिसके अंदर हम रहते हैं, इंडिया, चाइना, और ये वाला जो पोर्शन है पूरा, ये एक महाद्वीप जिसको हम एशिया कहते हैं, ठीक है। अब ये सेंट्रल एशिया से आए थे, मतलब रेतीली जगह थी यार, मतलब अफगानिस्तान या उधर किधर की जगह होगी, तो उधर किधर से आए थे ये, इंडिया के नहीं थे बेसिकली, कुल मिला के ये समझ लो तुम। They are considered to be the mixture of Turk and Mongol race. उस समय वहां पे दो जातियां थी, एक थी तुर्क और एक थी मंगोल। इन दोनों जातियों का मिक्सचर था ये मुगल, जिसको हम कह रहे हैं। Mughal spoke the Chagatai language, ये जो है ना चगताई भाषा बोलते थे, इनकी खुद की भाषा होती है। जैसे हरियाणा में, सॉरी हरियाणा में कह रहा हूँ, इंडिया में हिंदी बोलते हैं, संस्कृत, तेलुगु, फलानी मक्की, बहुत सारी भाषाएं बोली जाती है। अब वैसे ही जो है इनकी भाषा थी Chagatai, which was a dialect of Turki, जो कि तुर्की की एक बोली थी कह सकते हो, जैसे हरियाणवी बोली है ना। अब कहने को तो हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, लेकिन हरियाणवी का अपना ही स्वैग है भाई, तो वैसा ही था ये भी, ये तुर्की का ही एक डायलेक्ट था, मतलब उनकी ही एक बोली थी। After being defeated by the Uzbeks, Babur turn to India. अब उज़्बेक के लोगों ने क्या करा, उन्होंने बाबर, उधर के राजाओं को, मुगलों को हरा दिया, और उसके बाद अब बाबर को कहीं तो जगह चाहिए भाई, वो बाबर को लगा इंडिया चलते हैं, इंडिया में देख के आते हैं क्या नज़ारे चल रहे हैं, और इंडिया पे आके हमला कर दिया, इंडिया की तरफ उसने रुख कर लिया था। अब पहले जो राजा था वो था बाबर। अब हम कैसे कहानी पढ़ेंगे वो समझो तुम। जो पहला राजा आया यानी कि मुगलों का बाबर, उसके साथ किसने लड़ाई लड़ी, क्या रिजल्ट रहा, वो सारी चीजें हम समझेंगे, ठीक है। पहले राजा जो आया था Babur, Babur was the founder of Mughal dynasty in India. Babur जो है मुगलों का जो राजवंश था उसकी शुरुआत करने वाला बंदा बाबर ही था। He was a resistance of Uzbekistan, Uzbekistan का राजा था वो, मतलब रहने वाला था वहां का राजा तो क्या ही था। Babur made five attacks on India between 1519 1526।
1519 से 26 तक, यानी कि सिर्फ 7 साल के अंदर उसने 5 हमले करे इंडिया के ऊपर। ये वैसा ही होता है जैसे लड़ाई चल रही है भाई, कभी भी मन करा मुंह उठा के हमला कर दिया, वैसी ही चीजें चल रही थी। His fifth attack was on Delhi, पांचवा अटैक जो था वो दिल्ली के ऊपर था और ये लड़ाई जो है इब्राहिम लोदी हार जाता है और उसने फाउंडेशन जो है बनाई फिर मुगल डायनेस्टी की, मुगल राजवंश की नींव इस प्रकार रखी गई। ऐसा नहीं है कि, अ, थाली में परोस के दी गई, ये लो राजा जी आपके लिए हम जो है सल्तनत लेके आए हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता। घर में घुस कैसे गया, 4 बार पीटा और पांचवी लड़ाई जीत गया ये तुक्के से, और उसके बाद में इन्होंने अपने जो डायनेस्टी है उसकी शुरुआत करी। This war was fought in the field of Panipat. Panipat के मैदान जंग में इस लड़ाई को लड़ा गया 1526 में। जरूर ध्यान रखनी है पानीपत की पहली लड़ाई। अब इसमें ध्यान याद रखने की क्या चीज है वो समझो तुम। सबसे मतलब बढ़िया अच्छा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है ये ऐसी चीजें। देखो इब्राहिम लोदी, ये पहले तो तुम्हें पता होना चाहिए पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई, 1526 में, और किसके बीच हुई थी, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुई थी। जीता कौन था, बाबर, हारा कौन था, इब्राहिम लोदी। बस इतना सा तुमको पता होना चाहिए इसमें से। In this war, Babur used cannon and, uh, Tulugma warfare system for the first time in India. तो क्या हुआ, देखो भारत के लोग थे सभ्य लोग भाई, तलवार आजा, तलवार का शौक था यार उस टाइम पे, और क्या ही चलाएंगे वो लोग, तलवार से लड़ाइयां चल रही थी बढ़िया मस्त वाली। बाबर ले आया तोप, तोप देखे होंगे तुमने, कैनन, वो जो एक बड़ा सा गोला भर के बारूद भर के पटाख देसी उड़ के फेंक के मारता लोगों को, मतलब खतरनाक ही था वो चीज। तो अब आज भी यूज होती है वो चीजें, आजकल तो डिजिटल कैनन आ गए, मतलब थोड़ी एडवांस कैनन, डिजिटल तो क्या ही है, एडवांस कैनन्स आ गई हैं, तो ऑटो लोड हो जाते हैं जो कि। तो अभी जो है ना इन्होंने कैनन्स वगैरह ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करा। उसके बाद में तुगलुमा, ये वा-, ये लड़ाई का एक सिस्टम होता है तुगलुमा युद्ध प्रणाली, इसका भी इसने पहली बार इंडिया में प्रयोग किया पांचवी लड़ाई के दौरान। After this war Babur had to fight with Rana Sanga and Hasan Khan Mewati in the battle of Khanwa. Khanwa की लड़ाई हुई। अब देखो अगले ही साल इन्होंने क्या सोचा, अब दिल्ली में तो राजपाट चल गया है, अब चल गया है तो चल भैया अड़ोसी पड़ोसियों को पीट पीट के कब्जा करते हैं जमीन पे, वही प्लान था। तो इन्होंने लड़ाइयां लड़ी राणा सांगा और ह-, हसन खान मेवाती के साथ में, बैटल ऑफ खानवा जो हम बता रहे थे अगले ही साल लड़ाई गई हुई थी 1527 में। तो ये लड़ाई इन दो राजाओं के साथ में लड़ी गई, इकट्ठे हो गए होंगे ये राजा और बाबर के अगेंस्ट लड़े थे। And Babur won the war by resorting to jihad. जिहाद का सहारा लेते हुए, मतलब धर्म का सहारा कह सकते हो एक तरीके से तुम, तो जैसे आजकल पॉलिटिकल पार्टीज करती है ना, वही सेम सीन इसने कर दिया होगा कुछ। तो इसने जो है जिहाद का सहारा लेते हुए इस युद्ध को जीत लिया। After this Babur strengthened the foundation of the Mughal dynasty by winning the battle of Chanderi 1528 and Ghaghara 1529 AD. उसके बाद भी एक दो लड़ाई हुई, जैसे चंदेरी की लड़ाई, घंघरा की लड़ाई। अब ये सारी लड़ाइयां याद नहीं रखनी हमको कि पता नहीं किसकी लड़ाई कब कहाँ क्या हो रहा है, नहीं, हमको मेन मेन चीजें ही याद रखनी है खासतौर पे तो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। हाँ, जिसको डिटेल में याद करनी हो कर सकता है।
तो ये एक दो सा, अगले सा, दो सालों तक भी लड़ाइयाँ हुई और जीतता रहा ये मुगल, अपनी थोड़ी सल्तनतें बढ़ाता रहा। अब राणा संग्राम सिंह, राणा सांगा जिसको हम कह रहे हैं, तो उसने जो लड़ाई लड़ी थी 1527 में, यानी कि दो राजाओं ने मिलकर लड़ी थी ना, तो उनके बारे में ही जानेंगे हम अभी। Singh Babur establishing roots in India Rana Sanga, यानी ये उसका ड्यूरेशन था राजपाट करने वाला। The most popular Hindu ruler of that period challenge him in battle. अब जो उस समय का जो है ना सबसे शक्तिशाली योद्धा था, ये कह सकते हो पावरफुल रूलर था हिंदुओं का, और इसने जो है चैलेंज कर दिया इसको बाबर को कि भैया आज अब मैदान जंग में बताते हैं कि इसमें कितना है दम। Rana formed a federalism of many Indian kings including Medini Rai of Chanderi, Hasan Khan Mewati of Mewat and Afghan who were defeated by Babur at Panipat. यानी कि जितने लोग थे, यानी कि दिल्ली सल्तनत बनी थी ना एक साल पहले ही हरा दिया था इब्राहिम लोदी को, उसके जितने सैनिक बच गए जिंदा, जो अड़ोसी पड़ोसी जितने भी सहायता करने वाले मिले इसको, सबको इकट्ठा कर लिया और लड़ाई लड़ने का डिसीजन लिया गया। Babur declare the Muslim supporting Rana Sanga as काफिर, काफिर का दर्जा दे दिया। जो भी मुसलमान लोग थे अगर वो राणा सांगा का साथ देंगे तो उनको नाम दे दिया गया, उसको जो है कह सकते हो जैसे देशद्रोह वाली बात हो जाती है ना कि देशद्रोह लगा दिया इस पे, मतलब अपने लोगों से ही दगा दे रहा है, वो वाली बात थी ये। और उनको नाम दिया था इसने काफिर लोग है ये, तुम दगा, दगाबाज लोग हो कह सकते हो। अब ये एक रिलीजियस टैक्टिक थी उसकी बाबर की, और जिसकी चलते ये लड़ाई जीती गई थी ना, वही पंग, यही वो पंगा था। The two armies came face to face on March 16 1527 AD near Khanwa. Khanwa की जगह के पास में जो है, अब ये खानवा किधर पड़ती है, ये है भरतपुर डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान के अंदर है ये जगह, ठीक है। वहां पे जो है ना दो सेनाएं, बड़ी बड़ी सेनाएं आमने सामने आ चुकी थी और लड़ाई खतरनाक मोड़ पे आ चुकी थी। Rana Sanga uprooted the Mughal. अब राणा सांगा को तुम हल्के में ले रहे हो, नहीं, मुगलों के पैर उखाड़ दिए। अपरूटेड का मतलब होता है जमीन से उखाड़ दिया उनको, यानी कि हिला डाला कि भैया है हल्के में ले रहे थे तुम तो हमको। Rana Sanga had to leave the battlefield after he fell unconscious from the wounds. उसको चोटें लग गई और चोटों की वजह से राणा सांगा जो है बेहोश सा होने लग गया था वो। अब seeing the courageous resistance of Rajput, Babur neither pursued him nor could be muster up the courage to attack the Mewar region. अब देखो ऐसा नहीं है ये तुम सोच रहे हो हल्के में, भाई राजपूत लोगों ने जो है बहुत ही जो है कह सकते हो साहस से जो है लड़ाई लड़ी और मुगलों को जो है मुगलों को भगा के भगा के मारा था। मतलब अलग ही जो है कह सकते हो जिगरा आया पड़ा था उस टाइम पे, जोश आया हुआ था लोगों के अंदर। वीर मोहन सिंह मंधार ऑफ हरियाणा, अब ये जो है ना वीर मोहन सिंह मंधार जो है हरियाणा के है ये, तो इनकी कहानी जानो, इन्होंने भी कुछ योगदान दिया होगा शायद उधर।
Mohan Singh Mandhar belonged to the Kaithal district of Haryana. अब ये जो है ना कैथल डिस्ट्रिक्ट से थे। अब जहां भी देखो जो जो डिस्ट्रिक्ट से है, जैसे इस डिस्ट्रिक्ट का पानीपत में कौन सी लड़ाई, वहां पे कुछ ना कुछ ऐसी लोकेशंस होती हैं अभी भी एट प्रेजेंट अगर तुम देखोगे जाके कि कुछ ना कुछ ऐसे या तो मंदिर या कुछ ऐसी चीज़ें बनी हुई मिलेंगी उनके नाम पे भी, तो या फिर कोई प्लेस बना रखा होगा, नाम रख रखा होगा, ऐसे चलता है उनका, ऐसे चलता रहा है ज़्यादातर और देखने को मिलता भी है। तो कैथल के अंदर जो है डिस्ट्रिक्ट, कैथल डिस्ट्रिक्ट के अंदर से थे ये। His life was spend in struggle, पूरा जिंदगी जो है उनके संघर्षों में बीती। He inflicted heavily damage to the Mughal sent by Babur who surrounded his village. अब उसने क्या करा, उसने अपने, देखो कुछ लोग थे जैसे ये पिछले वाले जो राजा थे उनकी कहानी हमने पढ़ी राणा सांगा की, उन्होंने तो भाई सरेआम आजा मैदान जंग में बताते हैं कि इसमें कितना है दम, वो वाली बात हो गई। अब हर लोग, हर व्यक्ति जो है ऐसे नहीं होते, ये उस लेवल के प्लेयर्स नहीं थे, लेकिन हाँ इन्होंने जो नुकसान करा ना मुगलों का वो अलग ही लेवल पे था। अब क्या हुआ, बाबर ने जो है ना उनके गाँव को घेर लिया चारों तरफ से, छोटा मोटा गांव होगा कोई। Babur then sent his war lord Tarsam Bahadur and the Naurang Beg who had fought at Panipat with a large army. अब हुआ क्या था देखो, थोड़े मोटे सैनिक भेज दिए कि चल उस गांव वाले में से कुछ लूट लाट के आ जियो पीट पाट के, इन्होंने जो है उनको पीट दिया और मार मूर दिया होगा। उसके बाद उसने अच्छे योद्धाओं को भेजा, आजा बेटे अब दिखाते तेरे को कौन की इसमें कितना दम है। अब वही बात हो गई भाई, कब्जा करना है तो कुछ भी तरीका अपनाना पड़े, कब्जा ही करना उनको। तो Mughal who had heard the stories of Mohan Singh valour had already made a plan to cheat him. अब इन्होंने एक प्लान करा कि हम इनको धोखा देंगे, मतलब प्लान कुछ गड़बड़ी वाला प्लान था। अब Mughal divided the army into three parts. मुगलों ने क्या करा, अपनी सेना को तीन हिस्सों में तोड़ दिया। भाई एक छोटे से गांव के लिए देखो ये कितनी स्ट्रेटजियां लगा रहे हैं उस टाइम पे भी। When the villagers were busy in the war, Babur soldier came from behind and burn the whole village. अब इन्होंने क्या करा, जब गांव के लोग जो थे वो लड़ाई लड़ रहे थे, उसी दौरान बाबर के, क्योंकि तीन हिस्से कर रखे थे सेना के, तो एक हिस्से ने पीछे से आके गांव में आग लगा दी पूरे में। Mohan Singh was came back towards the village when he saw the village burning. जब वो वापस गांव की तरफ आया मोहन सिंह मंडार, तो उसने गांव को जलते हुए देखा। In an attempt to save his people Mohan Singh was imprisoned. अपने लोगों को बचाने के चक्कर में उनको जेल में डाल दिया गया, क्योंकि पकड़ लिया गया भाई, ऑब्वियस सी बात थी, उनका प्लान था वो तो पहले से ही। On the, that day, thousands of men, women and children were imprisoned by the royal army and the prisoners along with Mohan Singh was also were taken to Delhi. अब जितने भी लोग थे, हजारों की संख्या में लोगों को बंदी बना लिया गया, जो जिंदा बच रहे थे एक्चुअली, जो मर गए थे मर गए, ठीक है, तो जो जिंदा बचे उनको बंदी बना लिया गया और उसके बाद में जो है उनको दिल्ली ले जाया गया बंदी बना के। Babur order them to be sentence to death. Babur ने उनको जो है सजाए मौत का ऐलान कर दिया, यानी कि मार डालो सबको। But at the same time also said that if they accept Islam their punishment will be forgiven. अब ये देखो, ये सबसे बड़ा लफड़ा था। अब देखो एक बड़ी ही सोचने की बात है, ये ऐसा नहीं है मजाक की बात नहीं है, तुम थोड़ा सीरियसली समझोगे तो समझ में आएगा।
हम लोगों का जो रिलीजन है, हिंदू रिलीजन, वो कभी ये नहीं कहता कि भैया दूसरे को जाओ और ज़बरदस्ती उसको हिंदू धर्म दिलाओ, नहीं कहता ना। इन लोगों ने ऐसा किया क्योंकि इनको इस्लाम को स्प्रेड आउट करना था। अब इंडिया पे जो इन्वेड होते थे ना, एक्चुअल में जितने भी आक्रमणकारी थे उनका तीन ही प्लान होते थे मेन तौर पे देखा जाए तो, या तो उनको सोना चांदी लूटना होता था, या अपने इस्लाम का जो है प्रचार करना रहता था, या फिर जमीन हथियानी रहती थी। अब ये जो आए थे इनको जमीन तो इन्होंने हथिया ही ली थी। अब इन्होंने क्या बोला, जो लोग बंदी बना रखे थे अगर उनमें से कोई भी व्यक्ति इस्लाम यानी मुसलमानों वाला जो धर्म है मुस्लिम बन जाता है तो उसके बाद में उसकी जो सजा है, उसको जो सजाए मौत दी गई है उसको माफ कर दिया जाएगा, भुला दिया जाएगा। अब उसका प्लान क्या था कि ये लोग जो है मुसलमान बन जाए और फिर रहें अपना, कोई दिक्कत नहीं अपने को, क्योंकि उनको प्रचार भी तो करना था। Mohan Singh did not accept Islam and were put to death. उसने मना कर दिया, जा हम नहीं कर रहे तेरे धर्म को, और उसके बाद में जो है उसको मार दिया गया। अब देखो सीधी बात थी भाई, उनका तो प्लान था वो, वैसे भी उनको ज़मीन हथियाना उस टाइम पे जो है ना ऐसे जो है दया वाली वो वो चीज़ें नहीं थी उस टाइम पे, ऐसे कत्लेआम मचता रहता था, रोज लड़ाइयाँ चलती थी। हसन खान मेवाती, इनके बारे में भी जानते हैं। After the victory at Panipat, Babur persuaded Hasan Khan Mewati in the name of Islam, but the name of religion could not persuade Hasan Khan Mewati. अब जो है ना हसन खान मेवाती के साथ अलग ही स्कैम चल रहा है। पानीपत की लड़ाई हुई, बाबर जीत गया, और जीतने के बाद में जो है ना उसने जो है इस्लाम का जो है मतलब कह सकते हो कि वास्ता दिया, वास्ते का मतलब होता है कह सकते हो वादा, बोला कि हाँ तुम्हें अपने धर्म की लाज रखनी है, वो फलाना ढिमक्का करते हुए ऐसा कुछ उनसे बातें हुई थी। His petro patriotism remained supreme, लेकिन उसने जो अपनी देशभक्ति का परिचय दिया, यानी कि उसने जो है ना भले ही अपना रिलीजन विलीजन से कुछ लेना देना नहीं था उसको, उसको सीधा मतलब था कि मैं जहाँ रह रहा हूँ वहाँ के लोग सुरक्षित रहे, खुशी रहे, खुशी पूर्वक रहे। Hasan Khan Mewati along with Rana Sanga opposed Babur in the battle of Khanwa on March 16 1527 AD। 16 मार्च 1527, ये वही तारीख है जब राणा सांगा ने लड़ाई लड़ी थी और उसी के साथ में हसन खां मेवाती भी शामिल हो गए। भले ही वो रिलीजन का जो है उसने मतलब हुआ था कि रिलीजन का बहाना बना बना के लोगों को अपने फेवर में कर रहा था, लेकिन ये बंदा उनके फेवर में नहीं गया। When Rana Sanga was injured by an arrow and fell unconscious on his elephant, Hasan Khan Mewati led the army and attacked Babur fiercely. अब क्या हुआ देखो, एक टाइम आ चुका था जब राणा सांगा जख्मी हो गया तीर वीर लगने की वजह से और बेहोश होकर हाथी से गिर गया था। उसके बाद होता क्या, क्योंकि वो एक्चुअली मेन लीडर था उस युद्ध का, सेनापति था कह सकते हो, तो पूरी सेना भाग जाती, लेकिन ऐसे मौके पे हसन खां मेवाती ने पूरी सेना को संभाले रखा और वापस से बाबर के ऊपर हमला जारी रखा और बहुत जोर से मतलब हमला रखा, लड़ाइयाँ चलती रही। Meanwhile cannon ball hit him and he sacrifice his life for the country. और एक टाइम आया जब कैनन की एक बॉल, जो बॉल होती है ना कैनन की, तो उसने सीधा उसको ठोक दिया और फिर कहाँ जाना था भाई, फिर तो स्वर्ग में चले गए वो सीधा ही।
अब ये थी उनकी कहानी, उनकी लड़ाइयाँ बाबर की। अब देखो बाबर ज़्यादा लंबे समय तक टिक नहीं पाया, इतनी रोज रोज लड़ाइयाँ हुई तो कहीं ना कहीं उसकी गर्दन कट ही जानी थी। अब पता नहीं वो कट गया या मर गया, क्या सीन हुआ उसका, जो भी हमें नहीं पता। बट उसके बाद में उसका जो बेटा आया हुमायूं, अब हुमायूं के टाइम पे क्या हुआ, in 1530 AD while sitting on the throne, throne होता है सिंहासन, तो सिंहासन पे बैठा हुआ था, 1530 की बात है ये, सॉरी 1530 में जो है ये हुमायूं सिंहासन पे बैठा। Humayun had many difficulties in form of Afghan, Rajput and his own relative. उसके खुद के रिश्तेदार अफगान, राजपूत, ये राजपूत वही थे राणा सांगा के साथ जो लड़ाइयाँ लड़ रहे थे, तो अफगान वगैरह इन सबने जो है ना बड़ा तंग करके रखा हुमायूं, जीने नहीं दिया बेचारे को। He was unstable in nature and was addicted to अफीम। अब ये जो है ना ये वैसे वाला बंदा नहीं था, अच्छा बंदा नहीं था, ये अफीम का नशा करता था, गांजे फूक रखे थे इसने तो, और व्यवहार भी कुछ ढंग का था नहीं इसका। Qualified Afghan general Sher Shah Suri defeated him in the war of Chausa and Kannauj and drove him back out of India. अब देखो नशेड़ी लोगों की जगह इंडिया के अंदर नहीं थी, नशेड़ियों को बाहर कर दिया गया, यानी कि हुमायूं को भगा दिया गया इंडिया से, लड़ाई हुई थी और शेर शाह सूरी ने हरा दिया उसको। आफ्टर 15 इयर्स ऑफ एक्साइल, 15 साल तक देश निकाला होने के बाद He again captured Delhi in 1555 AD after the Sur Empire had weakened. जैसे ही सुर एम्पायर जो है वीक हुआ वैसे ही उसने वापस 15 साल के बाद हमला करा और शायद अब नशा छोड़ के आया होगा वो। He died in 1556 AD by falling down the stairs. अब कुछ लोग तलवार खा के मर जाते हैं, कुछ लोग पता नहीं कैसे मर जाते हैं। ये बेचारा सीढ़ी से गिर के मर गया, पैड़ियों से, जो पैड़ियां होती है ना, स्टेयर्स जो बोलते हैं, समझ गए हो तुम, तो उनसे गिर के मर गया भाई। ऐसे ऐसे राजाओं के लिए अलग ही स्वैग बन जाता है इनका तो, मतलब लड़ाई तो क्या ही बस की लगे, मेरे को लग रहा है गांजा फूक ही रखा था इसने तो। आगे बढ़ते हैं, शेर शाह सूरी। अब ये जो शेरशाह सूरी था इसने कैसे इसको डिफीट कर, देखो हम जान रहे हैं ना शेरशाह सूरी ने इसको डिफीट कर दिया था चौसा के बारे में, तो वो लड़ाई के बारे में देखते हैं अब क्या हुआ कैसे हुआ। Within the ten years of Humayun accession Sher Shah Suri defeated him. दस ही साल हुए थे मुश्किल से, और दस साल के अंदर अंदर उसको हराकर देश से बाहर कर दिया गया था। And drove him out of India. Sher Shah Suri was a capable general and an efficient administration. अब वो था ना जो शेरशाह सूरी था वो एक अच्छा सेनानायक था और एक अच्छा ही जो है मैनेजमेंट करने वाला व्यक्ति था। He had a feeling of hatred towards the Mughal, उसको मुगलों से नफरत थी बेचारे को। अब he knew the weakness of Mughals very well, उसको पता था मुगलों की कमजोरियों के बारे में, क्योंकि जो योद्धा को कमजोरियां पता है ना वो हारने वाला है नहीं इतनी आसानी से। He defeated Humayun in the battle of Chausa in 1539 AD and Kannauj in 1540 AD. अब दो लड़ाइयां हुई, पहली चौसा के अंदर हुई पंद्रह सौ उनतालीस में, उसमें जो है हुमायूं को हरा दिया। अगले साल फिर से लड़ाई हुई कन्नौज में 1540 में, उसको वापिस से हरा दिया और अब की बार बोला बेटे अब नहीं छोड़ूंगा तेरे को, लग गया फिर अब तो देश से बाहर निकाल के छोड़ के आया फिर तो उसको कि निकल जा यहाँ से, आना मत वापिस। Mughal remained missing from the map of India from 5040 AD to fifty 1555 AD. अब 1540 से 55 तक, यानी 15 सालों तक वो गायब रहा इंडिया के मैप से, मुगलों को, मुगलों का नामो निशान उड़ा दिया गया।
Fifteen years due to the resistance of Sher Shah Suri. क्योंकि पंद्रह साल क्यों नहीं, क्योंकि बीच में हमले तो करे होंगे उसने छुटके मुटके, लेकिन भाई टिक नहीं पा रहा था वो, वो वापस पिट के भाग जा रहा होगा। After defeating Humayun, Sher Shah had to face stiff resistance from the Rajput ruler of Raisen, Marwar and Kalinjar. अब इसने क्या सोचा है, थोड़ा इधर उधर से मार देते हैं यार, कोशिशें कर लेते हैं कब्जा हो जाए कैसे, लेकिन उसको हर जगह से पिटाई ही मिली और कुछ नहीं मिला। Sher Shah died on May twenty twenty two fifteen forty five AD. पंद्रह सौ पैंतालीस में शेरशाह की जो है डेथ हो गई, शेरशाह सूरी की। In a gun powder explosion in the battle of Kalinjar. Kalinjar की एक लड़ाई थी और वहां पर जो है गन पाउडर होता है, जो बारूद वगैरह होता है ना, बारूद में कुछ आग वाग लग गई, धमाका हो गया एकदम से और उसमें उनकी जो है मौत हो गई। He ruled from fifteen forty to fifteen forty five AD. पांच साल तक वो जो है शासन कर पाए शेरशाह सूरी भी। During his reign reason he built roads and sarais and carried out many reforms in the currency and postal system and also carried out many reforms in the revenue system. अब देखो कुछ लोग होते हैं अच्छे, कुछ बहुत अच्छे। इन्होंने क्या करा, इन्होंने जो शेरशाह सूरी का जब राजपाट चल रहा था ना, सड़कें बनवा दी, सरायें बनवा दी, ये जो तालाब वाला वाले सिस्टम होते हैं कुछ कुएं वगैरह, उनको सरायें कहा जाता है, तो वो चीज़ें भी बनवाई। उनके बाद में करेंसियों को भी सुधारा, करेंसियाँ पहले बहुत बेकार चल रही थी, डाक सिस्टम को भी बेहतर बनाया, और जो लैंड से जो रेवेन्यू लिया जाता था, पहले ज़मीन से जो है ना टैक्स लिया जाता था, तो वो टैक्स को भी थोड़ा सा बेहतर बनाया, कम किया गया, तो जो भी है सुविधा दी गई लोगों को। उसके बाद आया अकबर का राजपाट, क्योंकि देखो वो वापिस आया होगा, कुछ खास कर नहीं पाया होगा, इसीलिए जो है बाद में ये आया, अगले ही साल जो है अकबर राजा बन गया, या वो मर गया होगा, हाँ वो सीढ़ी से गिर के मर गया था ना, हाँ मैं भूल गया था, वो पैड़ियों से गिर के मर गया और उसके बाद में अकबर राजा बना उसका बेटा। अब अकबर ने अच्छे खासे लंबे टाइम तक राजपाट चलाया। Akbar was the son of Mughal emperor Humayun and Hamida Banu Begum. ये जो है अकबर जो है हुमायूं का बेटा था और हमीदा बानू बेगम ये उसकी पत्नी रही होगी। मतलब बहुत सारी रखते थे पहले के टाइम में ये मुगल वगैरह, ये बहुत बहुत पत्नियां रखते थे, तो उनमें से एक पत्नी होगी हमीदा बानू बेगम, तो उसका ये बेटा था। He was born in 1542 AD while his father was wandering here and there. इसका जन्म उस टाइम पे हुआ जब उसका पिता यानी हुमायूं धक्के खा रहा था, इधर उधर भटकता फिर रहा था। Akbar was born in Rajput princely states of Amarkot. Amarkot में उसका जन्म हुआ, राजपूतों का जो है साम्राज्य था वो वहां पे कब्जा कर रखा हुआ छोटी मोटी जगह पे कोई। He ascended the throne in the 1556 AD after the death of his father. उसने जो है 1556 में अपने पिता की मृत्यु के बाद राजपाट संभाल लिया, सिंहासन संभाल लिया। In the beginning he encountered the great warrior Hemchandra Vikramaditya of India in 1556 AD in the field of Panipat. Panipat में एक और लड़ाई होती है, यानी पानीपत की सेकंड बैटल हुई, और इस बैटल के दौरान जो है ना हेमचंद्र विक्रमादित्य के साथ में इसकी लड़ाई हुई, उसने उसको हरा दिया। Luck was in favour of Akbar, किस्मत उसका साथ दे गई, and he won the war, और उसने उस लड़ाई को जीत लिया। After that too the brave Rani Durgavati fought against Akbar Fiercely and Maharana Pratap of Mewar fought with Akbar throughout his life and never accepted Akbar's subjection. अब हुआ क्या, देखो एक पहली लड़ाई लड़ी, तुक्के से वो जीत गया। अब जीत गया तो बढ़िया बात थी उसके लिए, लेकिन उसके बाद में रानी दुर्गावती ने, फिर महाराणा प्रताप ने उनका जो है डट कर सामना करा और बार बार जो है ना अकबर ने कोशिशें करी कि कैसे न कैसे करके जो है ना उनको अपने अंडर में लाया जाए, लेकिन उन्होंने ऐसा उनकी जो बातें हैं उनको मानने से मना कर रखा था हर बार से। By following the policy of religion tolerance Akbar abolished the pilgrimage and jizya tax and banned the practice of making slaves of prison of war. अब देखो कुछ लोग थे हरामी, मुगलों में भी कुछ राजा हरामी थे, ये वो वाला नहीं था, ये थोड़ा बढ़िया सा बंदा था, थोड़ा सा कह सकते हो, इसके लिए थोड़ी सी लाइक बनती है, आधी लाइक, अंगूठा अंगूठा मिलता है इसको, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, इसने जो है ना, इसने उस टाइम पे जो है जो व्यापारी लोग थे, पिलग्रिमेज थे, जो तीर्थयात्री वगैरह होते थे, और जजिया टैक्स, ये एक टैक्स होता था जो कि बेसिकली हिंदुओं से लिया जाता था, क्योंकि वो मुसलमानों के एरिया के अंडर में अपने मंदिरों में पूजा कर रहे थे। हैं, ऐसा भी होता है, तुम भी सोच रहे हो ये चल क्या रहा है। देखो ये मानो तुम, ये है अपना इंडिया, पूरा इंडिया, यहाँ पे है मुगलों का राजपाट सेंटर में, ठीक है। अब इस एरिया में जो भी हिंदू रह रहे थे, अब मुगलों का मुसलमानों का राजपाट चल रहा था, उन्होंने बोला कि जो जो जिन जिनको अपने मंदिरों की पूजा करनी है वो पूजा करेगा, लेकिन हमको पैसा देना पड़ेगा उसके बदले, पूजा करने के बदले पैसा देना पड़ेगा। अगर तुमको पैसा नहीं देना तो तुम मुसलमान बन जाओ। ये उनकी पॉलिसी थी, उसके तहत वो जजिया टैक्स वाला फलाना ढिमक्का मामला चल रहा था, समझ गए ना। अब तो राउंड ऑफ क्या चल रहा है। अब ये टैक्स को इसने हटा दिया और बंदी बनाने की जो प्रथा थी, यानी जो लड़ाइयों में युद्ध में हार जाती थी सामने वाली सेना, उसको पूरी को पकड़ के लाया जाता था। जैसे हुमायूं इसने बाबर ने करा था कि इस्लाम एक्सेप्ट कर लो नहीं तो मार दिया जाएगा। तो ये वाली जो कंडीशंस थी ना उसने हटा दिया कि भैया जो युद्ध में मतलब हार गए ना युद्ध, छोड़ दो भाई उनको, जान दो जहां जा रहे, फिर फिर हमें उनसे मतलब लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये वाली चीज उसने बंद कराई। Similarly by establishing a liberal and friendly friendship with the Rajput through a policy, the Mughal dynasty strengthen the rule and establish the vast empire. उसने क्या करा, उसने राजपूतों की जमीनें नहीं हथियाई, उसने राजपूतों के साथ कुछ समझौते करे, कुछ कानून संबंधी मित्रताएं बनाने की कोशिश करी और इसी प्रकार उसने बड़े साम्राज्य की स्थापना कर ली। मतलब स्टेबल रह पाया, कम से कम लड़ना नहीं पड़ा बंदे को ज़्यादा फालतू का। रेजिस्टेंस ऑफ अकबर, अकबर की कुछ रुकावटों के बारे में देख लेते हैं। The opposition of Mughal rule started soon after its establishment. अब मुगलों की जो है ना ओपोजिशन मतलब विरोध कह सकते हो, वो शुरुआत से ही शुरू हो गया था। Babur was opposed by Rana Sanga, Hasan Khan Mewati and Medini Rai. Babur को इन लोगों ने रोका। Akbar was opposed by the Hemchandra Vikramaditya, Durgavati, Rana Pratap, इन तीन व्यक्तियों ने, तीन योद्धाओं ने जो है इनको भी रोका। उसके बाद later opposing the bigotry of Aurangzeb, bigotry of Aurangzeb, the Marathas, Rajput, Jat, सना Satnami, Sikh and Bundel overthrew the Mughal dynasty all over the country. उसके बाद में भी जो है लड़ाइयाँ चलती रही, बाद के राजाओं को भी अलग अलग राजाओं ने पीटते पीटते रहे वो लोग। The struggle of Hemchandra, Durgavati, Rana Pratap against Akbar was described in the following pages. अब जो है हमको जो है इन तीनों की कहानियां पढ़ने को मिलेगी जो कि सबसे मेन कहानी है, ठीक है ना। आपको खासतौर पे ध्यान रखना है, एक तो हेमचंद्र विक्रमादित्य की कहानी तुम्हें पता होनी चाहिए और एक महाराणा प्रताप की कहानी सुनोगे तुम खुद ही हिल जाओगे, मतलब ऐसे कैसे हो सकता है, हाउ इज इट पॉसिबल। चलो कहानी सुनो तुम। Hemchandra Vikramaditya, the main hero of second battle of Panipat, Panipat की दूसरी लड़ाई का मेन योद्धा Hemchandra Vikramaditya was the only Hindu king after Mughal rule in Delhi for nearly three centuries. काफी लंबा अरसा होता वैसे थ्री सेंचुरी, तीन शताब्दियों तक उसने जो है राजपाट चलाए थे उन्होंने मुगलों ने, उसके बाद में ये राजा बना था। Who ascended the throne of Delhi in the sixteenth century, सोलहवीं शताब्दी में इसने जो है राजपाट संभाला। बोर्न इन ऑर्डिनरी फैमिली, तुमने कहानियां सुनी होंगी, राजा का बेटा राजा बन गया, हाँ कॉमन सी बात है यार, क्या फर्क पड़ता है। एक ऐसा व्यक्ति जो ऑर्डिनरी फैमिली, लोकल से एक परिवार में पैदा हुआ और वो राजा बन गया, है ना, अलग ही जज्बे वाली कहानी भाई, लेवल चाहिए उसके लिए उस टाइप का। He become the prime minister and the commander in chief on the strength of his knowledge, valour and talent. उसके पास जो नॉलेज था, उसके जो ज्ञान था, उसकी जो टेक्निक थी, टैलेंट था, उसके बिहाफ पे वो पहले तो प्राइम मिनिस्टर बना, फिर कमांडर इन चीफ भी बना। अब ये प्राइम मिनिस्टर ये नहीं है कि राजा बन गया, प्रधानमंत्री बन गया, मतलब कह सकते हो सेनापति जिसको हम कहते हैं बेसिकली, तो वो बना था, ठीक है, मतलब मैनेजमेंट वाला कह सकते हो, मैनेजमेंट संभालने के लायक बन चुके थे ये, अब संभालना आ गया था पूरा। He won 22 war in his life, अपने जीवन काल में उसने 22 युद्ध जीते थे। And sacrifice his life by doing his utmost throughout the life of maintain the unity and integrity of the country. अब देखो कमाल की बात ये नहीं है कि तुम पढ़ रहे हो 22 युद्ध इसने जीत लिए, अरे मजाक की बात से हटो, मुद्दा ये है इसने 22 ही लड़ाइयां लड़ी थी, पूरी जिंदगी में जितनी लड़ाई लड़ी कभी युद्ध नहीं हारे थे। ये चीज देख के ना भाई मतलब अलग ही लेवल होगा इस बंदे का उस टाइम पे। The court poet of Akbar Abul Fazl also praised Hemu in his book Akbarnama. Akbar के नाम पे ना एक किताब लिखी गई थी उस टाइम पे जिसका नाम था अकबरनामा, जिसको अबुल फजल ने लिखा था। अब ये वाली किताब में भी जो है ना अकबर का जो कवि था, दरबारी कवि था, उसने भी हेमचंद्र विक्रमादित्य की प्रशंसा करी थी कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, how is it possible. Hemchandra Vikramaditya was born in the village of Machheri near Alwar Rajasthan. Rajasthan के पास में जो है माछेरी नाम की एक जगह है, गांव है कोई, वहां पर उसका जन्म हुआ 1501 में in the house of Sant पूरनदास। संत पूरनदास के घर में उसका जन्म हुआ। After some time Hemu family settled in the Kutubpur in Rewari. उसके बाद उनका जो परिवार था वो रेवाड़ी आ गया, हरियाणा में ही एक जगह ये। कौन कौन है रेवाड़ी से कमेंट करना, ठीक है। Here Hemu got education in Sanskrit. यहाँ पर उसको जो है संस्कृत पढ़ने का मौका मिला, संस्कृत के बारे में पढ़ा जाना, हिंदी, पर्शियन, अरबी, ये लैंग्वेजेस उसने पढ़ी। He had been fond of wrestling and horse riding since childhood. बचपन से उसको शौक था भाई कुश्ती उश्ती लड़ने का और घुड़सवारी का। Rewari was a major trading centre in those days. उस समय उसके टाइम के दौरान में रेवाड़ी काफ़ी बड़ा जो है व्यापार का केंद्र हुआ करता था। And it was a major market for trader from Iraq and Iran. Iraq और ईरान के जो लोग थे उनके लिए सबसे बड़ा मार्केट था उस टाइम पे वहाँ का। Hemu started the trade of the gun powder called shore. अब उस टाइम पे देखो क्या होता है, जैसे हम लोग आलू को आलू कहते हैं, चाइनीज लोग आलू को कुछ और कहते होंगे, वैसे ही जो है ना वहाँ के लोग, बाहर के लोग जो आते होंगे वो सोरे कहते थे। अब गन पाउडर जो बंदूकों में मसाला भरते हैं वो, तो उसको जो है बेसिकली बारूद जिसको हम सुनते हैं ना, तो उसका जो है उसने ट्रेड करना शुरू करा और नाम था उसका जो है उस सामान को कहते थे सोरे उस टाइम पे। And played an important role in supplying the same to Sher Shah Suri. उस समय का जो राजा था वहाँ का शेरशाह सूरी, उसको भी ये गन पाउडर दिया करते थे, मतलब बड़े डीलर बने हुए थे शेर इसके गन पाउडर के। अब गन पाउडर के बिना लड़ाइयाँ होती नहीं थी। Hemu as prime minister and commander. अब हेमू का वो टाइम भी आया जब उसको कमांडर और प्राइम मिनिस्टर कैसे बनाया गया। Sher Shah Suri seeing Hemu's stature and ability admitted him into his army. अब क्या हुआ, शेरशाह सूरी ने जो है ना उसकी जो है कह सकते हो उसका नजरिया, उसकी सोच, उसके बारे में समझा थोड़ा सा और उसकी योग्यता को देखते हुए उसको उसको अपनी सेना में भर्ती कर लिया। After Sher Shah death on May twenty twenty May twenty two fifteen forty five AD his son Islam Shah succeeded him. उसके बाद क्या हुआ, शेरशाह सूरी की तो मौत हो गई। अब उसके बाद में उसका बेटा जिसका नाम था इस्लाम शाह, वो राजा बना। और Islam Shah recognise Hemu administrative ability and appointed him for the adviser for business and finance related task. तो क्या हुआ, उसके बेटे ने उसको जो है ना बड़ा अधिकारी बना दिया, भैया सेना वेना में तेरा काम नहीं है, तू मेरे को पता है तेरे को ज्यादा ही कुछ आता है, तो एक काम कर तू मेरा सलाहकार बन जा बिजनेस में, तो मेरी मदद कर, सारा मैनेजमेंट तू संभाल ले, बढ़िया रहेगा थोड़ा सा। अब ये शायद आलसी होगा राजा, कुछ होगा चक्कर। अब उसके बाद में क्या हुआ, pleased with Hemu's work made him head of the intelligence department. उसके बाद में राजा कुछ ज्यादा ही खुश हो गया, भैया ते तो बढ़िया काम कर दिया, उसको इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का हेड बना दिया गया। After the death of Islam Shah, अब इस्लाम शाह की भी मौत हो गई in 1552 AD, his 12 year old son was made ruler. उसका 12 साल का बेटा था, उसको राजा बना दिया गया। अब 12 साल के बच्चे को क्या ही पता होगा, but Adil Shah took over the reins after assassinating him three days later. तीन दिनों के बाद, तीन साल के बाद नहीं भाई, तीन दिनों के बाद में किसी और ने उसको पकड़ लिया, भैया बेटे निकल तू, तेरा हो लिया जो होना था तुम्हारे राजपाट का, मैं संभाल लेता हूँ बेटा, रहने दे तू तो।
Adil Shah was a debauched, drunkard and weak ruler. Adil Shah जो है कुछ बस का था नहीं, हुआ जो जिसने उस बेचारे से बच्चे को हटा दिया था ना कि तो नहीं कर पाएगा। अब उसके बाद में जो है नहीं संभला उससे कुछ भी, कमजोर निकला बहुत ज़्यादा। Adil Shah gave Hemu all the responsibilities of governance and made him prime minister and chief commander of the army. उसने क्या बोला हेमू को, हेमचंद्र विक्रमादित्य को, कि भाई साहब बात ऐसी है, सारा राजपाट तू ही संभाल ले, मेरे बस का तो कुछ है नहीं, तू ही कमांडर इन चीफ है, तू ही मैनेजमेंट का हेड है, सब कुछ तू ही बन जा, ठीक है, मैं नहीं कर रहा, मैं बस नाम का राजा हूँ, वो वाली बात हो गई थी बस इसके लिए। अब most of the Afghan chieftains had also revolted against Adil Shah, but Hemchandra showed amazing valor by defeating many adversaries and protected Adil Shah kingdom. अब ये जो है ना हेमचंद्र विक्रमादित्य ने कई सारी लड़ाइयाँ लड़ी, अलग अलग लोग ये सोच रहे थे भाई ये तो नशेड़ी बच्चा है, छोटा सा बच्चा क्या ही कर लेगा, अब ये कमजोर राजा है। अब जो भी चक्कर रहा हो, लेकिन कुल मिला के इसने अच्छे से डिफीट करा और उस राजा को जिसके बस का कुछ था ही नहीं उसको संभाल के रखा। After that Hemu was sent to Adil Shah to Bengal. अब आदिल शाह ने क्या करा, उसको बंगो, बंगाल के अंदर, बंगाल के अंदर भेज दिया, कुछ काम होगा शायद वहां पे दंगे वंगे हो गए होंगे। Taking advantage of Hemu's absence Humayun army captured Delhi and Agra. अब उसी टाइम के दौरान में हुमायूं की जो सेना थी उसने वापस दिल्ली और आगरा के ऊपर कब्जा कर लिया हमला करते हुए। अब हुमायूं ये वही बंदा था जो पंद्रह साल तक गायब रहा था, मतलब पीट के भगा दिया था ना शेरशाह सूरी ने, फिर उसका वंशज खत्म हो गया, बस का कुछ था नहीं, तो उसके बाद में फिर से घुसा है ये वापिस। मीनवाइल हुमायूं डाइड ऑन 27 जनवरी 1556 एडी, 1556 में जो है ये सीढ़ियों से गिरड़ के मर गया। अब हुमायूं मर गया है ना। और Hemu coronation and his declaration, उसके बाद में असली शुरुआत हुई। अब क्या शुरुआत हुई, उसने कुछ घोषणाएं करी और कोरोनेशन होती है राज्याभिषेक, यानी कि राजपाट उसके हाथों में आता है, हेमू के हाथों में। वो कैसे हुआ फिर? After the Mughal army took over took control of Delhi and Agra. अब दिल्ली और आगरा का जो जगह थी उस पर कब्जा कर लिया था इन्होंने, मुगलों ने। Adil Shah fled to Chunar and sent Hemchandra to fight. अब उसने जो है ना क्या हुआ कि उसने लड़ने के लिए भेज रखा था, भैया ठीक है तू उधर संभाल लड़के आ जा। हेमचंद्र को तो भेज रखा था, पता था नहीं उसको बेचारा क्या चक्कर चल रहा है। Hemu defeated the Mughal governor of Agra Sikandar Khan Uzbek. पहले वो आगरा गया क्योंकि आगरा रास्ते में पड़ता है ना, तो पहले आगरा गया, आगरा में जो उनका गवर्नर था मुगलों का उसको पीटा और पीट के भगा दिया। He marched towards Delhi with a large army. उसके बाद वो दिल्ली के साइड आया बड़ी सेना लेके। कौन? Hemu. At that time the government of Delhi Tardi Khan Beg was horrified to hear the name of Hemu and requested Akbar to send a huge army इमीडिएटली। अब हुआ क्या, देखो होता क्या था ना, समझो तुम ऐसे तुम्हें खोपड़ी में नहीं पड़ेगा मतलब क्या चल रहा है यहाँ पे, तजबेग बैग कौन आ गया, ये कौन आ गया। देखो एक बड़ा राजा जो है ना अलग अलग जगह पे राजपाट नहीं चला सकता, तो वो क्या करता है अपने जो है हेड को, लीडरों को जो है वहाँ पे भेज देता है अलग अलग जगह पे कब्जा करके संभालने के लिए, ठीक है। वही हुआ था, यही ऐसे ही जो है एक बंदा था सिकंदर खान उजबेग, ऐसे ही एक बंदा था तारादीन बेग, ठीक है। अब ये जो तारादीन बेग था ना, जब पता लगा आगरा वाला जो है मर गया भाई, उसके बस का कुछ था नहीं, और इसके पास आ रहा है वो हेमू बड़ी सेना लेके, ये फड़क गया और फड़कने के बाद अकबर से बोल रहा है भाई साहब सेना भेज दे, मरने वाले हैं, जल्दी जल्दी भेज दो। फड़का पड़ा, पूरा डर, डरा हुआ था ये। Akbar immediately sent a large army under the leadership of a blessed commander Pir Mohammad. अब उसने क्या करा, सबसे बढ़िया जो कमांडर था ना उसका, अकबर का, जिसका नाम था पीर मोहम्मद, उसकी लीडरशिप में बड़ी सेना भेज दी वहां पे कि भैया चल हो जान दे लड़ाई अब तो। This great decisive battle of Indian history took place on October 6 1556 AD at Tughlakabad. 1556, 6 अक्टूबर 1556 में तुगलकाबाद में यह लड़ाई हुई। बहुत ही भयंकर लड़ाई हुई क्योंकि दोनों सेनाएं बहुत बड़ी थी। एक वो योद्धा जो कभी हारा ही नहीं था, एक वो योद्धा जो पहली बार लड़ रहा था बेचारा, क्योंकि उसका बापू मर गया था, बापू के बस का कुछ था नहीं। अब ये देखते हैं क्या होएगा। Hemu fought with great courage and valour and pushed back the Mughal soldier. बहुत ही बहादुरी से लड़ा और मुगलों को वहां से भगा दिया, निकलो यहाँ से। Nearly 3000 Mughal soldiers were killed and the Tardi Beg fled from the field. उसके जो है ना तरदी बेग जो था, इसको तरदी खान बेग, यही, यही वाला बंदा, तो इसी बंदे को जो है भगा भगा के मारा, भगा दिया मतलब वहां से। और लगभग बोल-, बताया जाता है कि 3000 मुगलों को मौत के घाट उतार दिया गया उस लड़ाई के दौरान। Hemu won this battle, Hemu ने यह लड़ाई जीत ली। Finally on October 7 1556 AD, the day of victory in Indian history came when the Hindu empire was established on the throne of Delhi after hundreds of years of slavery. हजारों साल, कई सौ सालों की गुलामी के बाद जो है ना, पहली बार ऐसा हुआ था कोई हिंदू राजा जो है राज सिंहासन पर, दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने वाला था। Hemu accession to the thro-, to the throne took place in the old fort of Delhi with Vedic rituals. वैदिक रिचुअल्स थे जो हमारे, यानी पुराने रीति रिवाज, उनके तहत जो है उनका जो है राजपाट जो है उनको सिंहासन दिया गया और राजा बनाया गया। He was given the title of the Vikramaditya for winning consecutive wars. उसको जो नाम था, देखो हेमचंद्र विक्रमादित्य, हम ऐसे सुनते हैं नाम, ऐसे पढ़ रहे हैं ना, तो ये जो विक्रमादित्य है ना, ये उसका नाम नहीं था, ये उसको टाइटल दिया गया था। टाइटल का मतलब है कि ऐसे अवार्ड के तौर पे ऐसे लगाया जाता है, ये उ-, उसको इसीलिए दिया गया था क्योंकि उसने लगातार युद्ध जीते थे, कोई भी युद्ध उसने नहीं हारा था।
Of course it was a day of great glory for many Indians. ये भारतवासियों के लिए एक अच्छा ही और बढ़िया सा गर्व का दिन था। Hemchandra fame was spread far and wide. Hemchandra का जो वर्चस्व था, रुतबा था, वो दूर दूर तक फैल गया। भाई ऐसा योद्धा है जिसको तुम सुनोगे भाई आज तक लड़ाई नहीं आ रही, बड़े बड़े योद्धाओं को मौत के घाट उतार रखा उसने। Seeing the bravery and valour of Hemu, Akbar is courtier advised that it was folly of fight Hemu. और उसका जो अकबर का जो दरबारी था ना, दरबार में जो ऐसे सलाह मशवरा होता है, उन्होंने बोला भाई साहब अकबर बात ऐसी है ना, उससे नहीं लड़ना, बाकी किसी से लड़ लो, उससे नहीं लड़ने का तेरे को, ठीक है। अब क्यों? क्योंकि वो मार देगा तेरे को, नहीं जाना, बेवकूफी होगी, मौत के मुंह में जा रहा है तू सीधा सीधा। Second battle of Panipat, Panipat की फिर होती है दूसरी लड़ाई। ये वो लड़ाई थी जिसने पंगा कर दिया। पंगा भी देखो कभी कभी कहते हैं किस्मत किसी के फेवर में नहीं होती। ये वही लड़ाई थी जब हेमचंद्र विक्रमादित्य की किस्मत उसके फेवर में नहीं चल रही थी। अब देखो लड़ाई की स्किल अलग होती है, किस्मत फुट्टी किस्मत अलग होती है। तो यही इसी लड़ाई में फुट्टी किस्मत मान लो तुम, बस देखो क्या होता है। While it was a victory day in Delhi, Delhi की भी लड़ाई जीत चुके थे लोग, इतनी बड़ी युद्ध जो हुई थी वो जीत चुके थे। It was a morning day in the Bairam Khan camp, एक कैंप तंबू वगैरह होगा कहीं, तो उधर जो है ये एक सुबह की सुबह थी, मतलब खूबसूरत सा दिन था। General of Agra, Sambalpur and other places had refuse to fight against Hemu. सभी जगह के जो भी योद्धा थे, मतलब कह सकते हो जो भी मैनेजर्स थे, जनरल्स थे, सबने मना कर दिया हम नहीं लड़ रहे हेमू से, मरना नहीं है हमको। And were advise to return to Kabul, और बोला अकबर निकल ले काबुल में, यहाँ नहीं पैर टिकने वाले तेरे अब। But Bairam Khan was in favour of battle with Hemu. लेकिन एक बंदा, एक ऐसा योद्धा भी था जो चाहता था मैं लड़ूंगा हेमू से सीधे सीधे, बैरम खां। अब ये बैरम खां के साथ में क्या होने वाला है तुम देखो, क्योंकि देखो बात ऐसी है, अकबर कभी ऐसे सीधा सीधा नहीं गया, छुटका सा था अकबर, तो वो सीधा सीधा से खुद नहीं जाता था लड़ने के लिए, चल आजा बेटे मैदान में, वो काम नहीं था उसके बस का नहीं था लड़ना वड़ना, वो तो सेनापतियों को भेजता था। अब सेनापतियों के पहले ही डरे पड़े भाई, वो तो उनका क्या ही बोले अब। तो एक योद्धा लेकिन ऐसा निकला, वो बोला मेरे को सेना दे और मैं जाऊंगा पीटने उधर। चलो अब देखते हैं होता क्या है। On November 5, 1556 AD, Hemu got the news that the Mughal army had reached the plain of Panipat. पंद्रह पांच नवंबर 1556 की बात है। हेमू को खबर मिल गई कहीं से कि जो मुगलों की सेना है वो पानीपत पहुंच चुके हैं, पानीपत के मैदान में। Hemu also reach the plain of Panipat. Hemu भी पहुंच गया भाई, दिल्ली से पानीपत पड़ता ही कितना है, अस्सी सौ किलोमीटर पड़ता है, भागे भागे पहुंच गए वहां पे, आ जाओ हम भी पहुंच गए, चलो लड़ते हैं। With his entire army and surrounded the Mughal army and attacked with full force. चारों तरफ से मुगलों की सेना बीच में और चारों तरफ हेमू के सैनिक। मुगलों के पता अब तुम्हें क्या हो गया होगा मुगलों की सेना के साथ में। Hemu was riding on his beloved elephant Hawai.
अब जो हेमू था ना वो अपने प्यारे लाडले हाथी की सवारी पर था, वही जो जिसको जो है वो हमेशा से रख रहा था, जिसका नाम था हवाई, हवाई नाम रख रखा था हाथी का। Raising the morale of the soldier by challenging the enemy, दुश्मनों को ऐसे रुक के मार मार के बुला रहा, आ जाओ किसमें दम। Akbar stayed in his camp 8 mile away from his battle field so that he might be taken. Akbar के देखो, अकबर इतना डरा हुआ था उस लड़ाई के वजह से। देखो लड़ाई तो सेनापति लड़ रहे थे, सेना लड़ रही थी, अकबर भाई 8 किलोमीटर दूर पड़ा हुआ था, 8 माइल दूर पड़ा हुआ था, किलोमीटर माइल ज्यादा फर्क नहीं होता, सेम सही होता, ठीक है। तो 8 माइल दूर था लड़ाई से कि अगर ये लोग युद्ध हारते दिखे तो वो भाग जाए, दूर भाग जाए, अपनी जान बचा के बाहर, भारत से बाहर भाग जाए। अब वो चक्कर था, तो इसलिए वो दूर बैठा हुआ था, क्योंकि अकबर मर गया तो खेल ही खत्म हो गया। To Kabul if the battle taken to Kabul, ये फुल स्टॉप नहीं आना था यहाँ पे। To Kabul if the battle was lost, अगर युद्ध हार गए भाग जाएंगे भाई काबुल, हम नहीं टिकने वाले फिर, क्योंकि हेमू मरेगा तब देखेंगे फिर तो। Hemu himself was leading his army and in his valour and courage and his he uprooted the feet of Mughal army. इतनी खतरनाक लड़ाई हुई, मुगलों के पैर उखड़ गए भाई, भागने लग गए, जान बचा के भागो रे भागो, वो वाला हाल हो गया था वहां पे। पूरी सेना में अफरा तफरी मची पड़ी थी, मुगलों को मौत के घाट उतारा जा रहा था सरेआम। लेकिन तुमको लग रहा होगा भाई ये तो मजा आ गया भाई, जीतने वाला है हेमू इस वाली लड़ाई को भी। लेकिन अब देखो तुम किस्मत, इसको किस्मत ही कहोगे और क्या ही कहोगे। Hemu fear had been stuck in the Akbar army. Akbar की ये जो सेना थी, हर बंदे के दिल में जो है ना डर बैठ चुका था कि गया अब तो तू काम से। लेकिन Hemu continued to advance with an arrow was blown into Hemu's left eye and he fell, he fainted and fell from his elephant. ओहो, कहीं से एक तीर आके लग गया। तीर तो चलते हैं युद्ध में, बहुत चलते हैं भर भर के, लेकिन उसकी किस्मत ही उस दिन खराब थी। एक तीर आकर उसकी लेफ्ट आई में घुस गया और उसकी वजह से वो हाथी से नीचे गिर गया। मरा नहीं था वो, कहीं तुम सोचो मर गया, नहीं मरा नहीं था, सिर्फ वो गिर गया हाथी से नीचे। अब Hemu victory turn into defeat, यही वो पल था जिसकी वजह से हेमू जो युद्ध जीत चुका था, क्योंकि अकबर की सेना भागने लग गई थी, पीछे लग रही थी ये हेमू की सेना, तो उसके कि पीट डालो, मार डालो, काट डालो हो रखा था। लेकिन इस पल को देखते हुए जब हाथी की तरफ देखा गया, हवाई की तरफ, तो वहां पर कोई राजा नहीं था, तो सेना फड़क गई उनकी, हेमू की सेना फड़क गई भाई खुद। और उसके बाद में ये जीती हुई लड़ाई हार चुके थे। And arrow help the Mughal to strengthen their feet again. और यही वो क्षण था जिसकी वजह से, यही इसी पल ने जो पूरा गेम पलट के रख दिया। और क्योंकि अब, अब हमारे वाली सेना फड़क गई भाई, राजा ही मर गया, हम क्या कर रहे हैं, हम क्यों लड़ रहे हैं, किसके लिए लड़ रहे हैं, तो वो बात उठ गई और उसके चलते ये लोग युद्ध हार गए। क्या हुआ, हार गए भाई, किस्मत खराब, इसको ये कहते हैं किस्मत खराब। जब किस्मत साथ नहीं देती तो कोई साथ नहीं देता। Hemu was arrested and brought before Akbar and was beheaded. अब उसके बाद क्या हुआ, हेमू तो जिंदा था, बस गिराई तो था नीचे। तो हेमू को बंदी बनाकर अकबर के सामने लाया गया और उसकी बिहेडेड, उसके सर को धड़ से अलग कर दिया गया, यानी कि मुंडी काट के अलग निकाल दी गई, उसमें शैतान की आत्मा निकाल दी, शायद ऐसा कुछ जैसे होता है ना कि कोई शैतान पकड़ के लाए हो। लेकिन बहुत ही खतरनाक बंदा था भाई हेमू, अच्छा राजा था वो बहुत ज़्यादा, उसको अपने लोगों की चिंता थी, लेकिन इन लोगों को कुछ नहीं था। Akbar assumed the title of Ghazi, killer of infidels. उसके बाद जो है ना अकबर ने गाजी यानी कि जो काफिरों को मारने वाला था ना, इसकी उपाधि दी थी इसको, मतलब खुद हे, हेमू के नाम से अकबर भी डरता था एक टाइम पे, अब मर गया तब तो क्या ही है, लेकिन फिर भी इज्जत करी अकबर ने कहीं ना कहीं उसकी। Hemu severed head with was hang at the Delhi gate of Kabul. अब दिल्ली गेट पे जो है ना हेमू के सिर को टांग दिया गया। And the torso at the door outside of the old fort of Delhi in instil fear in the heart of the people. अब लोगों को डराने की बात थी, डराने के लिए हेमू का सिर तो काबुल में टांग दिया और जो बाकी का शरीर था वो जो है पुराना किला ओल्ड फोर्ट जो था दिल्ली का, तो वहां पर टांग दिया गया। Bairam Khan ordered the mass killing of opponent and Hemu relative and close Afghan supporter was executed. अब हुआ क्या, बैरम खान ने जो है ना उसके जितने भी सगे संबंधी रिश्तेदार जान पहचान के सबको मौत के घाट उतार दिया। The tomb of Hemu is situated in the village of Sodapur, Panipat. Panipat के अंदर ही एक जगह है सोदापुर, तो वहां पर जो है आज भी जो है हेमू का मकबरा बना हुआ है, वहां पे समाधि या कुछ बना हुआ है। अब सोदापुर का भाई मेरे को पता नहीं यार, मैं पानीपत से ही हूँ, लेकिन मैंने सुना नहीं, इस गांव का ही नहीं सुना एक्चुअली मैंने। चलो देखेंगे कभी इंटरनेट पे सर्च करके हम भी। Hemchandra Vikramaditya won 22 battles and ruled Delhi for 29 days. अब हेमचंद्र विक्रमादित्य, तुमको लग तो रहा भाई क्या ही राजा था, है ना, रोंगटे खड़े हो गए होंगे तुम्हारे भी। 22 लड़ाइयां लड़ी थी और सारी जीती, और उसके बाद में सिर्फ 29 दिनों तक राजपाट चलाया था उन्होंने। इतना छोटा राजपाट था क्योंकि बाकियों की सेवा करता रह गया वो तो। The tradition of valor was carried forward by Rani Durgavati, Maharana Pratap, Veer Shivaji and Guru Gobind Singh. He was like comet in the Indian sky which shone, dazzled and blazed and marched into infinity. अब देखो उनका तो देहांत हो चुका था, हेमू को तो मौत के घाट उतार दिया गया था। उन्हीं के इस संघर्ष को, मुगलों को रोकने वाले इस संघर्ष को उसके बाद भी बहुत सारे राजाओं ने जारी रखा, जिनमें ऐसे ही कुछ नाम हमें सुनने को मिलते हैं, जैसे ये नाम जो लिखे हुए हैं इनके ऐसे सुनने को मिलते रहेंगे। आगे भी कहानी है, अब उनकी कहानी तो खत्म हो गई, जीवन लीला खत्म, कहानी खत्म। अब रानी दुर्गावती ने क्या करा उसके बारे में भी जान लेते हैं। India is a country of brave man and women. India जो है ना बहुत ही बहादुर लोगों का जो है जगह रही है, क्योंकि यार शुरुआत से ही ऐसी लड़ाइयाँ होती रही, यहाँ पे कॉमन सी बात थी।
This holy land has not only given birth to the mighty warrior but has but has also given birth to many women who contributed equally in making this country independent, protecting religion, culture and overthrowing foreign rule. अब देखो क्या होता है कि हमने पुरुषों की कहानियां तो बहुत सुनी है कि भैया इस पुरुष ने ऐसे मार दिया वैसे मार दिया। महिलाओं की कहानियां अगर तुमको सुननी है तो इंडिया आओ, इंडिया में देखो, इंडिया में बहुत सारी ऐसी महिलाएं थी जिन्होंने पुरुषों के इक्वल कंट्रीब्यूट करा लड़ाइयों में, अपने कल्चर को बचाने के लिए और विदेशी शासकों को मार डालने के लिए। One such brave woman was the legend Rani Durgavati of Garhmandla, who had the sword in her hand and sacrificed his life in the end while fighting and defeating the Mughal several times to protect his religion, culture and honor. उन्हीं में से एक महिला है जो है जो गढ़मंडला की थी, रानी दुर्गावती। उसने अपने हाथों में तलवार उठा ली और मुगलों का सामना करने निकल पड़ी। तो अब लड़ाइयाँ हुई और उसके बाद में रिजल्ट रहा कुछ, देखते हैं आगे क्या होता है। Rani Durgavati was born on October 5, 1524 AD in Kalinjar Fort of Banda, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में कालिंजर फोर्ट था, कालिंजर किला बांदा के अंदर, तो वहां पर इनका जन्म हुआ 5 अक्टूबर 1524 में। Her father was the famous Rajput Chandel emperor Kirti Singh and Rani Durgavati was his only child. अब उसका जो पिता था जो कि फेमस राजा था वहाँ का, राजपूत राजा, राजपूत चंडेल एम्परर था वो कीर्ति सिंह, और उनकी इकलौती बेटी थी, मतलब और बच्चे नहीं थे तो सिर्फ वही थी, तो उन्हीं को संभालना था जो कुछ भी था। She was a beautiful, gentle, humble, capable and courageous girl. वो भी सुंदर भी थी, जेंटल भी थी, हम्बल भी थी और बहुत ही साहसी लड़की थी। अब filled with bravery and courage, Durgavati had achieved skill in firearms, archery, horse riding and fighting during her childhood. उसको बचपन से ही ऐसे शौक थे भाई, किसी किसी को शौक होते हैं मैं तो मेहंदी बनाऊंगी, मैं तो डांस करने जाऊंगी, वो काम नहीं था इनका। इनका इनको शौक थे भाई हथियार चलाने के, घुड़सवारी करने के, लड़ने के, बचपन से ही शौक चढ़े हुए थे। Along with fighting skills, Durgavati also loved to read and listen to the heroic and courageous stories. अब उसके साथ में उनको कुछ और सुनना भी पसंद था, वो थी जोश भरी कहानियां, कुछ राजाओं की कहानियां। She had learned all the work of state by staying with her father Kirti Singh and she used to help his work as well. तो वो अपने पिता के साथ ही रहती थी और वहीं पर जो है अपने पिता से ही राजपाट के बारे में और उन चीज़ों के बारे में सीखती रही धीरे धीरे। The father was proud of his daughter all round development. पिता भी अपनी बेटी जैसे तरक्की कर रही थी उससे खुश था। Rani Durgavati fame spread all over all around due to her name, intelligence, courage, bravery and beauty. और इन्हीं ये उनकी जो है खूबियों की वजह से ही वो बुद्धिमान और सुंदर थी, बहादुर थी, वो चीज़ें ऐसे आम कॉमन नहीं देखने को मिलती, तो इसी वजह से उनका नाम जो है दूर दूर तक फैलता चला गया। Impressed by her valor, courage and intelligence, King Sangram Singh of Gondwana Empire married Durgavati to his son Dalpat Singh, sorry Dalpat Shah and marries Durgavati his daughter in law. तो उसके बाद क्या हुआ, अब देखो महिला थी भाई, शादी तो करनी पड़ती है, तो वही हुआ, गोंडवाना का एक राजा था गोंडवाना का, तो उसने जो है किंग संग्राम सिंह, तो उसने अपने बेटे की जो है जिसका नाम था दलपत शाह, उसके के साथ उसकी शादी करवा दी। After one year of marriage Durgavati gave birth to a son named Veer Narayan. उसके बाद जो है उनका एक बेटा हुआ जिसका नाम रखा गया Veer Narayan. After the death of Maharaja Sangram Singh, Dalpat Shah was made the ruler of Gondwana. अब महाराजा की जैसे ही डेथ हुई तो उसका पति जो था दलपत शाह, उसको राजा बनाया गया गोंडवाना का। But unfortunately Dalpat Shah died at the early age. Dalpat Shah की भी किस्मत खराब थी, वो भी मर गया। Her son Veer Narayan was crowned and declared the heir of the kingdom. उसका जो बेटा था, अब बेटा ही राजा बनेगा ना, तो वीर नारायण को राजा बनाया गया और उसको जो है राजपाट संभालने के लिए दे दिया गया। And she herself started governing as the patron. और उसके बाद जो है ना वो जो रानी दुर्गावती थी वो ऐसे देशभक्त बनते हुए उन्होंने राजपाट चलाया, क्योंकि वो तो छोटा सा बच्चा था और वो क्या ही करता, तो उसकी ने, उसकी माँ ने उसकी मदद करी और पूरा राजपाट संभालती रही। Rani Durgavati administration and public welfare work. अब उन्होंने समाज हित के लिए बहुत सारे काम करे थे। Rani Durgavati was a skilled administration. अब वो जो है एक कह सकते हो कि जो राजपाट वाला संभालने वाला सिस्टम था वो बढ़िया आता था उनको भी। She took an active part in administration and used to go to the court in military garb. तो उसके साथ में वो जो है मिलिट्री गार्ब में भी जाती और हर एक जो एक्टिविटी होती थी मैनेजमेंट के रिगार्डिंग उनमें पार्ट पार्टिसिपेट किया करती थी। Under his leader, her leadership the state of Gondwana prospered. अब उनका जब राजपाट चल रहा था तो उसका जो इलाका था गोंडवाना वो बहुत खुशहाल जिंदगी जी रहा था। People become prosperous and rich, हर कोई खुश था, अमीर था, हो गया था वो, मतलब समृद्धि हो रही थी, तरक्की हो रही थी उनके जीवन में। The queen build monasteries, wells and the dharamshala for the welfare of the public. लोगों की भलाई के लिए उन्होंने कुछ मोनेस्ट्री होती हैं, जैसे मठ वगैरह होते हैं, उस समय लोग चलते थे ऐसे ही पूजा पाठ वाले लोग, तो उनके लिए मोनेस्ट्रियाँ बनाई, कुएं बनाए, धर्मशालाएं बनाई, तो लोगों की सुविधा के लिए। She made Adhar Tal in the name of the Diwan Adhar Singh. तो उसके बाद में उन्होंने एक अधर ताल बनाया। ये जो है ना कुछ तालाब वालाब बनाए होंगे, उनके नाम रख रखे हैं, ठीक है। चेरी ताल बनाया उसके जो है राम चेरी के नाम पे, उसकी जो कि आ मेड ऑफ चाइल्डहुड, उसके बचपन की जो है कोई साथी रही होगी, मेड थी वैसे तो वो, लेकिन उसके नाम पे भी चेरी ताल बनाया। एंड हाथी, हाथी ताल in the name of dear elephant Sarman, Sarman जो उसका प्यारा हाथी था उसके नाम पे हाथी ताल भी उसने बनाया। She freed the people from evil practice like the human sacrifice, child marriage, पर्दा प्रथा, सती सिस्टम एंड कास्टिज्म, इन सारी चीज़ों से, यानी कि जो भी बुराइयां थी उस समय के समाज की, उन सभी से उन्होंने छुटकारा दिलवाया उनके लोगों को, उनकी सल्तनत के लोगों को। तो उन्होंने काफ़ी मतलब कह सकते हो अच्छा योगदान दिया। अब आप सोच रहे हो कहानी तो बहुत ही प्यारी सी चल रही है, मतलब मस्त जिंदगी चल रही है यार, अब अकबर और इन मुगलों के साथ कहाँ पंगे हो गए इनके। तो देखो क्या होता है, रेजिस्टेंस ऑफ दुर्गावती। दुर्गावती कब जाकर उनको रोकने लगती है। The Mughal ruler of Delhi was cheating, looting, raping, kidnapping and torturing people in north central India. अब जो ऊपर का हिस्सा था, नॉर्थ सेंट्रल इंडिया था, यानी कि दिल्ली, दिल्ली से ऊपर ऊपर का हिस्सा, मैप देखा होगा ना इंडिया का, तो दिल्ली से ऊपर हिमालय की साइड का जो हिस्सा था, उस हिस्से में जो है ना बहुत पंगे चल रहे थे। उधर जो है बुरा हाल मचा पड़ा था लोगों के साथ, जो है धोखाधड़ी हो रही थी, लूटपाट ऐसे सरेआम चल रहा था, मार कुटाई। How could Gondwana be saved from the sight of vultures, और इन भेड़ियों की नजरों से, इन गिद्धों की दृष्टि से वो कैसे बच सकता था इन खतरनाक लोगों से। Sultan Baj Bahadur of Malwa also attacked the Gondwana kingdom twice but was defeated in both the battles. दो बार उसने हमले करे, जो उनका सेनापति जनरल रहा होगा कुछ सुल्तान बाज बहादुर, तो उसने जो है दो बार ट्राई करे जीतने की, लेकिन वो नहीं जीत पाया उस लड़ाई, उन दोनों लड़ाइयों को। Kingdom of Rani Durgavati spread to the border of Rewa and Malwa. उसके चलते क्या हुआ, उनका जो किंगडम था वो थोड़ा एक्सटेंड हो गया, बड़ा हो गया मतलब, और रेवा और मालवा तक वो फैल गया। Rewa was under Asaf Khan the Subedar of Akbar and Malwa was under Adam Khan. तो ये जो है ना दो जनरल थे उनके अकबर के, और इनके जो है ना इनके अंडर में वो जगह थी और उसको कब्जा लिया गया, कुछ चक्कर रहा होगा। Asaf Khan provoked Akbar against Durgavati. Akbar Durgavati Akbar got into the words of Asaf Khan and he ordered Asaf Khan to attack Gondwana in 1564 AD। अब 1564 में क्या हुआ, आसफ खान ने हमला कर दिया रानी दुर्गावती के अगेंस्ट में, क्योंकि उसने अकबर को जाके बता दिया था पहले आसफ खान ने कि भैया ऐसा ऐसा मामला चल रहा है, और वो टिक नहीं रही वो एक लुगाई सी भी, तो वही चक्कर हुआ। और उसके चलते जो है अब ऐसे कैसे हो सकता भाई, पुरुष तो रुक, पुरुष तो ऐसे हरा दे रहा है ये अकबर, तो ये महिला कैसे अटक जा, रोक दे रही है, हरा दे रही है हमको। तो उसके चलते उसने वापिस मतलब ऐसे ही सेना भेज दी कि चल जा उड़ा के आ जा उसको। In those days this state was also known by the name of the Graha Katanga, क्या नाम रख रखा है भाई इसका, तो उस समय जो है ना इसको इस नाम से जाना जाता था। According to Abul Fazl the boundaries of the states extended from Ratanpur in the east to the Raisingh in the west and from Rewa in the north to the edge of the Deccan plateau in the south. तो एक काफी लंबा चौड़ा कह सकते हो तुम, मतलब इसका पूरा बाउंड्री बता रखी इन्होंने, बट जो भी है तुम समझो कि काफी बड़ा जो है इनका एम्पायर हो रखा था रानी दुर्गावती का, और उसको जो है अब नजर पड़ गई भाई अकबर की, तो कैसे बचेगा वो देखते हैं अब। The invading Mughal army consisted of 50,000 infantry and cavalry, while Rani Durgavati army consisted of 20,000 soldiers and 1,000 elephants. किस्मत देखो, इनके पास, रानी दुर्गावती के पास सिर्फ 20,000 सोल्जर्स थे, 20,000 सैनिक थे और 1,000 हाथी थे। अकबर की जो सेना आई, मुगलों की जो सेना आई, उसमें 50,000 इन्फेंट्री और कैवलरी, मतलब अच्छे हथियार भी थे और 50,000 लोग थे भाई सेना में, तो जीतने के चांस तुमको क्या लग रहा है, कौन जीतेगा? जिसके पास सेना वही जीत जाता है ज़्यादातर। तो Durgavati stop the attackers from moving forward until she was injured. अब जब तक वो घायल नहीं हुई उसने जो है अटैकर्स को जो आक्रमण करने आए थे मुगल उनको रोक के रखा। She fought bravely for two days, दो दिनों तक बहुत ही बहादुरी से वो लड़ती रही। She laterly stabbed herself to protect her honour, उसका सम्मान बचाने के लिए फिर अपने आप को जो है मौत के घाट उतार दिया, क्योंकि फिर बुरे कांड भी तो हो जाते थे ना उसके चक्कर में। The Mughal army capture the capital of Gondwana, मुगलों ने जो है कैपि-, जो कैपिटल थी गोंडवाना की उसको कब्जा कर लिया। Veer Narayan the child ruler of Gondwana also fought valiantly till he sacrifice his life, वो भी अपनी मृत्यु तक, जो छोटा सा बच्चा था वीर नारायण वो भी लड़ता रहा। और Asaf Khan received a large amount of plunder from the Gondwana, Gondwana के अंदर से उनको बहुत सारा प्लंडर यानी धन संपत्ति मिली उन, उधर से उनको। He found gold, silver coin, gold utensil, gems, pearls, sculptures, animal figure made of gold and other rare items in the huge quantities. बहुत ही बड़ी मात्रा में उनको हीरे, सोना, चांदी द्वारा जो भी मिलता है वो मिला उनको। The brave Durgavati remained an idol for the generation to come. लेकिन जो बहादुर दुर्गावती थी, रानी दुर्गावती थी, वो जनरेशन्स तक के लिए जो है हमारी जो कह सकते हो मतलब कि पूजनीय बन गई थी एक तरीके से, यही कह सकते हो। और क्या कहेंगे हम। She sacrificed her life for her country, religion and honour as per her name Durga. और उसने जो है अपने देश को बचाने के लिए, अपने जो गोंडवाना है उस सल्तनत को बचाने के लिए अपना सेक्रीफाइस दे दिया, अपने धर्म को बचाने के लिए। और as per her name Durga, और जैसे उनका नाम था दुर्गा, तो उस हिसाब से उन्होंने बहुत ही अच्छा योगदान दिया, सेक्रीफाइस किया था। No other ruler of that dynasty got as much fame as Durgavati earned in the history of the Gond dynasty. अब जो गोंड डायनेस्टी थी ना, उनका जो और भी पहले के राजा थे, लेकिन सबसे जो पॉपुलर राजा हुआ या कह सकते हो रानी हुई एक्चुअल में, वो थी रानी दुर्गावती, क्योंकि उन्होंने अपने देश के लोगों के लिए इतना कुछ किया था, अपनी सल्तनत के लोगों के लिए इतना कुछ किया, उसके बाद में बचाने के लिए अपनी जान तक दे दी। Even today many folk songs are sung in his memories. तो उनके याद में आज भी कुछ सॉन्ग है जो उनकी याद में गाए जाते हैं। कहा जाता है when Durgavati went to the battlefield with two swords in hand, जब रानी दुर्गावती अपने दोनों हाथों में तलवार लेके निकली, द अर्थ सुक, धरती हिल गई, and the sky moved when the sword come into action, और आसमान भाग निकला, कांप निकला, और उस फिर आया एक्शन की बातें, तलवारें चलने लग गई। Her face was red like copper, उसका मुंह तांबे की तरह बिल्कुल खून से सना हुआ था। His eyes were fiercely, उसके आंखों से जो है कह सकते हो अंगारे निकल रहे थे। She held the bridles with her teeth with two swords in his hand. घोड़े को जो है अपने वो जो होता है ना घोड़े का पट्टा सा, उसको अपने दांतों में दबा के ऐसे जो है दोनों हाथों में तलवार लेके, मतलब तुम समझो इस भावना को समझो, सिर्फ तुम एक योद्धा है, एक महिला योद्धा है जो कि घोड़े पे बैठ के दांतों से मुंह से अपना जो है घोड़े की लगाम पकड़ रखे, दोनों हाथों में तलवार है और ये अटैक के मोड में फुल बिल्कुल ऐसे गुस्से में, तो वो वाली जो बातें हैं ना वो रानी दुर्गावती की याद दिला देती है। मतलब रानी लक्ष्मीबाई की तुमने सुनी होगी ना अंग्रेजों से लड़ने के लिए, उस टाइम की वो तो कहानी चलो अभी रिसेंट की है, लेकिन उससे बहुत पहले की कहानी है और इतनी खतरनाक लड़ाइयाँ लड़ी गई थी। अब ये है बहुत खतरनाक योद्धा, अपने लोगों का ठगा हुआ बेचारा, लेकिन किस्मत खराब थी भाई, क्या कर सकते हैं। महाराणा प्रताप, अब ये जो है ना इनकी कहानी कभी सुनना तुम, एक्चुअल में रोंगटे खड़े कर देने वाली कहानी है इनकी भी। Name of great warrior Maharana Pratap, बहुत ही खतरनाक योद्धा था माना जाता है। देखो ये अभी ये तो चैप्टर में हम पढ़ते चलेंगे आगे तक क्या क्या सीन हुआ इनके साथ में, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इन्होंने जो है ना, इनकी जो हाइट थी, हाइट के हिसाब से जो हथियार लोड रख करके रखते थे ना भाई, वो इतने खतरनाक थे कि वो जो है ना सामने वाले दुश्मन को ऐसे ही मार देते थे। मतलब उसके ऊपर रख दो वो ऐसे ही मर जाएगा। इतने हैवी लोड को लगभग वह बताया जाता है इनका जो ढाल थी, शील्ड थी, जो, जो भाला रखते थे अपने साथ में, तलवार रखते थे, कुल मिला के उसका जो वजन था ना वो दो क्विंटल से भी आगे चला जाता था। और जो कि एक अलग ही चीज़ थी भाई, दो क्विंटल किसी के ऊपर रख दो है ना वैसे ही मर जाएगा वो बेचारा। और इतने हैवी वेपन्स को लेके, मतलब वेपन्स में गोला बारूद नहीं था वो, इसी वजह से हैवी नहीं थे, सिंपल वेपन्स थे, लेकिन वो इतने हैवी होने के बाद भी वो उनको उठा के ऐसे शान शौकत से चलते थे, शील्ड वगैरह भी रखते थे ना, तो सारा कुल मिला के काफ़ी हैवी हो जाते थे वो। और काफ़ी मतलब दम था उनके अंदर हाइट की वजह से, और जिस हिसाब से उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी है ना, माना जाता है कि भाई उन्होंने जो अकबर का सेनापति था उसके घोड़े को बीच में से काट दिया, घोड़ा और जो सेनापति था दोनों को आधा आधा कर दिया, फिफ्टी फिफ्टी। तो देख लो तुम दम कितना रहा होगा उस राजा में, आज के वाले पे कटवा के देख लो तुम, एक उंगली काटने में भी लगेगा भैया, ये पहले तो तलवार ही उठा ले तू, वही देखी जाएगी, बाकी तो काट लियो जब काटेगा। तो अलग ही चीज़ थी भाई, मतलब ऐसे योद्धा बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो मैं एक्चुअल में जो है ना, मैं तो ऐसे बता रहा हूँ तुमको, कभी कहानी देखना यूट्यूब वगैरह में मिल जाएगी डिटेल्ड कहानी इनकी महाराणा प्रताप की, मजा आ जाए भाई तुमको, लिटरली जिंदगी का मतलब अलग ही आनंद मिलेगा तुमको, ऐसी कहानी तुमने सुनी नहीं होगी। Name of the great warrior Maharana Pratap, the pride of the Sisodia Rajput dynasty, who fought Akbar in the spite of limited means his till his last breath to save Mewar. उन्होंने अपने अंतिम सांस तक जो है अकबर के अगेंस्ट में लड़े वो, जब तक मेवाड़ को बचाने के लिए जब तक वो लड़ पाए। He refused to submit to Akbar as a king. उसने अकबर को राजा मानने से इनकार कर दिया। देखो क्या होता था पहले के टाइम में भी, छोटे राजा होते थे, बड़े राजा होते थे। अब बड़े राजा क्या करते थे, वो छोटे राजाओं को मारते नहीं थे, वो छोटे राजाओं से अपना जो है मतलब टैक्स लेते थे और निकल लेते थे, वो चलता था। अब वही ये चक्कर में थे मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप से भी, वो अकबर ये चाह रहा था कि वो सिर्फ हमको टैक्स वैक्स दे दे और अपना चलता रहे, लेकिन अकबर को राजा मानने से ही मना कर दिया इसने कि तू काहे का राजा।
He is recorded in history for his bravery and immense patriotism. अपने सच्ची देशभक्ति और अपनी बहादुरी के लिए उनको हिस्ट्री में जो है दर्जा मिला और बहुत ही सम्मान का दर्जा मिला। He completely destroyed the perception of the invincibility of Mughal army and inscribed all the Rajput king to protect the country, religion and culture. उन्होंने अपने जो है अपने कंट्री, अपने देश, धर्म, संस्कृति, हर चीज़ को बचाने के लिए लड़ाइयाँ भी लड़ी, मुगलों को जो है बिल्कुल डरा के रखा। His life is a saga of struggle. उसका जो जीवन था ना वो पूरा संघर्षों में बीता था। There was no rest in his life for him in his life. उसके जीवन में कोई भी शांति का पल नहीं था, कोई भी सुकून का पल नहीं था। दे लड़ाई पे लड़ाई चल रही थी वहाँ पे। अब Maharana Pratap was born on 9 May 1540 AD. 1540 में 9 मई को महाराणा प्रताप का जन्म होता है। ज्येष्ठ, ये जो है ना टाइमिंग होते हैं ना उस टाइम पे, ज्येष्ठ का ती, तीन ज्येष्ठ को विक्रम संवत पंद्रह सौ सत्तानवे ऐसा कुछ होगा। तो टू महाराणा उदय सिंह इन कुल कुंभलगढ़ राजस्थान। तो महाराणा उदय सिंह के यहाँ पे उनका जन्म हुआ, यानी कि इनका बेटा था महाराणा उदय सिंह का बेटा था महाराणा प्रताप, और जो कि कुंभलगढ़ का राजा था राजस्थान में, तो उसके वहाँ पे उनका जन्म हुआ। His mother name was Jaywanta Bai Songra. तो उनकी जो माँ थी उनका नाम था जयवंता बाई सोनगरा। His childhood name was Kika. उसको जो है बचपन में कीका के नाम से जाना जाता था महाराणा प्रताप को। Since childhood Maharana Pratap was brave and determined. बचपन से ही वो ऐसे थे, जैसा स्वभाव बड़ा होकर देखने को मिला ना, बचपन से ही वैसे थे, वो डिटरमाइंड थे और बहादुर थे। He was also very interested in learning from general education to sports and weapon making. उसको हथियार बनाने सीखना, मतलब किसी को हथियार चलाने का शौक होता है, इसको हथियार बनाने का भी शौक था, हथियार कैसे बनते हैं और उन चीज़ों के बारे में बड़ा शौक था, और खेल कूद में। He gave more importance to respect and freedom than wealth. तो उसने जो है संपत्ति की बजाय जो है ना अपनी जो है रिस्पेक्ट, इज्जत बनाए रखना वो ज़्यादा महत्वपूर्ण समझा था। After the death of his father he was coronated at Gonda on February 28 1572 AD at the age of 32। 32 साल की उम्र में जो है वो राजा बने, जब उनके पिता महाराणा उदय सिंह की जो है डेथ हो गई थी ना, तो उसके बाद में जो है वो राजा बने थे। The Rajput king of Ajmer, Bundi, Jaipur and other places were friends of Akbar. अब जो राजपूत राजा थे, क्योंकि पहले के टाइम पे जो है ना जितने राजपूत राजा थे वो सारे लगभग इकट्ठे एक समूह में रहते थे ताकि लड़ाई हो तो एक दूसरे की मदद की जा सके। अब वैसा ही था ये जो अजमेर का, बूंदी, जयपुर और कुछ आसपास के जो सल्तनतें थी उनके जो राजा थे राजपूत राजा, वो भी दोस्त थे, लेकिन इसके नहीं थे। देखो दोस्त तो होते हैं, लेकिन अकबर के फेवर में जा चुके थे वो। पहले तो अच्छे दोस्त थे भाई, अब अब वो बात नहीं रही तुम में, तुम दगाबाज दोस्त निकले वाली बात हो गई थी वो अकबर की, क्योंकि अकबर भाई ऐसा छोटा मोटा राजा तो था नहीं। अभी दोस्त तो ये उसके भी थे महाराणा प्रताप के भी, लेकिन एक्चुअल में अकबर से दब रहे थे वो, लेकिन महाराणा प्रताप उनकी बातें, अकबर की बातें नहीं मान रहा था। Such a situation was discouraging, वो थोड़ा सा बुरा सा समय था कह सकते हो, but he was not depressed, लेकिन उसको बुरा नहीं लगा इस बात से भी। He called his main uh, chieftains and took an oath to make the whole Mewar state independent. उसने शपथ ली कि हम मेवाड़ को इंडिपेंडेंट बनाएंगे, हम किसी की गुलामी स्वीकार नहीं करेंगे। Making Kumbhalgarh and the Gogunda the centres, और हम जो है इधर को ही सेंटर बनाएंगे। He declared that he would have no rest in his life until he hoisted the flag at Chittor. जब तक वो चित्तौड़ के किले पर जो है अपना झंडा नहीं फहरा देते प्रॉपरली ऐसे, मतलब ना रुतबा नहीं हो जाता, तब तक हम जीवन में सुकून का पल नहीं जिएंगे। ही वुड, उसने शपथ ली that he would abandon the utensils of the gold and silver and eat only on the plates of leaves. उसने शपथ ली कि मैं सोने चांदी हर चीज का त्याग कर दूंगा और पत्तों की प्लेटों पर खाना खाऊंगा। He would not get in his hair cut, वो अपने बाल नहीं कटवाएगा। And he would sleep on earth, और धरती माता के गोद में वो सोएगा। All the chieftains also took an oath with him, और बाकी जो लोग थे उन्होंने भी उसके साथ वो शपथ ली। Maharana Pratap increased his power while living in the hills by organising common people. तो उसने अपनी ताकत को भी बढ़ाया, उसके साथ में लोकल लोगों को भी अपने साथ जोड़ा होगा। अब यहाँ पे कुछ फैक्ट दे रखे हैं। Do you know Bappa Rawal जो कि एट्थ सेंचुरी का है, established Sisodia dynasty of Mewar, ruler of Sisodia dynasty of Mewar kingdom. तो मेवाड़ किंगडम में जो सिसोदिया डायनेस्टी है उन्होंने ही जो है इसकी शुरुआत करी थी बप्पा रावल ने, ये हमको यहाँ पे बता रहे हैं। बाकी यहाँ पे देखो Sisodia dynasty of Mewar kingdom, ये जो महाराणा प्रताप हम सुन रहे हैं ना, ये लास्ट एम्परर था, उसके बाद में सिसोदिया डायनेस्टी गायब कर दी मुगल ने, मुगलों ने। अब देखो ये जो है इनका पूरा ऐसे महाराणा उदय सिंह की हम बात कर रहे थे ना, उदय सिंह, अब उसके बाद में उससे पहले भी बहुत सारे ऐसे चलते रहे राजा और आगे बढ़ती रही generation to generation. During the rule of Maharana Pratap, Akbar kept most of the Rajput kings under his him as part of the diplomacy. अब जो उसके टाइम में जब अकबर का राजपाट चल रहा था तो उसके टाइम शासनकाल के दौरान वो जो है राजपूत राजाओं को अपने ही जो है कब्जे में रख रहा था। कब्जे में मतलब जेल में बंद करके नहीं रख रहा, वो वो अपने अंडर में रख रहा था, अपनी लीडरशिप के अंडर में। At such a time Maharana Pratap had only two option. उस टाइम पे महाराणा प्रताप के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन थे, to accept the subjugation of the imperial cruel and cunning Akbar, या, या तो देखो, या तो वो साम्राज्यवादी जो अकबर है, हाँ, जो क्रूर राजा है बे, बेशक से, तो उसको उसकी अधीनता स्वीकार कर ले, और दूसरा ऑप्शन था अपने आप को उससे आज़ाद कराने के लिए लड़ाई लड़े। कौन सा रास्ता अच्छा लग रहा है आपको, कब्जा करने वाला? अरे नहीं यार, वो हमारे बस की बात नहीं है। इन्होंने क्या करा, इन्होंने इंडिपेंडेंस का रास्ता चुना। Maharana Pratap took the path of struggle. Struggle भले ही जिंदगी में हो लेकिन हम आजाद रहेंगे। Akbar was afraid of Maharana Pratap bravery, valour and pledge. Akbar जो है उसने जो शपथ ले रखी थी, जो उसकी बहादुरी के क-, किस्से उसने सुन रखे थे, उसकी वजह से अकबर बहुत डरता था महाराणा प्रताप से। Therefore instead of directly attacking Maharana Pratap, he made his relative and Rajput around Mewar attack him. इसीलिए वो क्या करता था, मेवाड़ के ऊपर जो है ना राजपूत जो राजा थे, जो इन्होंने उसकी लीडरशिप स्वीकार कर रखी थी अकबर की, उनसे हमले करवाता था। खुद हमले में नहीं, क-, खुद कभी लड़ाई में नहीं गया वो। Akbar tried several time to Subdue Maharana Pratap. कई बार उसने कोशिशें करी कि अकबर को, अकबर जो है महाराणा प्रताप को जो है अपने कंट्रोल में ले आए, लेकिन ऐसा कभी हो नहीं पाया। For this he also sent Raja Man Singh to Jaipur to meet Maharana Pratap, but the self respecting patriot Maharana Pratap refuse to meet him. अब जो है ना उसने राजा को भी भेजा, जयपुर के राजा को, राजा मान सिंह को, लेकिन उसने मना कर दिया, मैं नहीं आ रहा तेरे से मिलने, जा निकल ले अपना पहली फुर्सत में निकल। He was of the opinion that Raja Man Singh had established a relationship with the Yavan in his greed for the money and prestige. अब उसको लग रहा था, मतलब उसने जो है ना उसका जो ओपिनियन था राणा राजा मान सिंह के बारे में कि भैया वो तो लालच के चक्कर में उधर भाग गया उनके फेवर में। अब they could not taint the lineage of their revered Bappa Rawal by meeting such a money greedy king. मतलब संपत्ति का लालची व्यक्ति का मान रहा था एक तरीके से। This led Man Singh to vow to take revenge. अब उसको तो देखो क्या चाहिए था, विद्रोह चाहिए था, मतलब क्रांतियां करनी थी, बदला लेना था कह सकते हो। Man Singh reached Delhi and provoked Akbar against Maharana Pratap. उसने बता दिया, अकबर बेइज्जती हो गई भाई उसकी, मान सिंह से मिलने नहीं आया राजा से, राजा की बेइज्जती हो गई, तो राजा ने जाकर अकबर को बता दिया भाई ऐसी ऐसी बात है, वो नहीं मान रहा किसी की भी। उस टाइम पे हुई बैटल ऑफ हल्दी घाटी। हल्दी जो है ना एक मतलब हल्दी घाटी जो है एक जगह है एक्चुअल में, तो वहां पर एक लड़ाई हुई, बहुत खतरनाक लड़ाई, और इसी लड़ाई की वजह से हम महाराणा प्रताप को जानते हैं। हमने महाराणा प्रताप के जो किस्से कहानियां सुनी थी वो इस लड़ाई में सच होने वाली थी। The battle of Haldi Ghati is the immortal saga of Indian history. अगर हम भारतीय इतिहास की बात करें ना, तो हल्दी घाटी की जो लड़ाई थी वो सबसे खतरनाक और बहुत ही भयंकर लड़ाई थी। Akbar failed to subdue Maharana Pratap despite several attempts. बहुत सारी कोशिशें करी अकबर को, अकबर ने महाराणा प्रताप को अपने अंडर लाने की, कब्जा करने की, लेकिन वो वो हर बार असफल रहा, फेल होता चला गया। Pratap had now feared that Akbar would attack Mewar with full force and this is exactly what happened. अब महाराणा प्रताप ने जो है, चलो ठीक है वो नहीं मान रहा, अब प्रताप हैज now feared, Pratap को मतलब वो थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है टाइम के साथ में, वो कमजोर सा लग रहा होगा उनको। अकबर ने जो है पूरी ताकत के साथ अपना उधर हमला कर दिया। Akbar sent Raja Man Singh, Raja and Rana rebellion brother Shakti Singh to attack Mewar. उसने राजाओं को भेज दिया, भैया जाओ हमला कर दो। हल्दी घाटी में लड़ाइयाँ होने वाली थी अब खतरनाक वाली। Akbar wanted to capture Mewar valuable mineral and way through Mewar for trade. अब देखो मेवाड़ जो है ना ट्रेड के सेंटर का जो ट्रेड जो होता था ना उसके रास्ते में आ रहा था। दिक्कत वो नहीं थी कि भैया हम तो साइड से निकल जाते, लेकिन तू रास्ते में आई क्यों रहा है, हम तो तुझे भी कब्जा करेंगे। वो ईगो वाली बात और की थी दोनों साइड से।
और उसी के चलते जो है, और उसके साथ में वहाँ पे बहुत सारे कीमती सोने चांदी जवाहरात रहे होंगे, तो हमले शुरू हो गए वहाँ पे। Akbar also feared that if Rana Pratap was successful then other Rajput kingdom would follow him. अब उसको लगा अकबर को, देखो दिक्कत क्या थी, अब उसने पूरी सेना तो भेज दी अकबर ने कि भैया लड़ लो, लेकिन दिक्कत डर ये लग रहा था कि अगर ये सेना, मेरी ये सेना हार गई ना, तो जो अकबर ने डरा डरा के बाकी राजपूत राजाओं को अपने अंडर में ले रखा वो भी उसका फेवर करेंगे और फिर मेरी बैंड बजनी पक्की। अब देखते हैं क्या होता है। तो following Rana Pratap also believed that if he was successful in his in his aim the Rajput would gain confidence in him and they would also follow him. Raj Maharana Pratap को भी ये बात पता थी कि अगर हम ये युद्ध जीत जाते हैं तो बाकी के राजपूत राजा भी हमारा फेवर करेंगे और हम अकबर को उड़ा सकते हैं। हर महारा here Maharana Pratap also reached Haldi Ghati with his army. Maharana Pratap अपनी सेना के साथ हल्दी घाटी में पहुंच चुका था ऑन जून अट्ठारह पंद्रह सौ छिहत्तर, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स एडी। ये वो एग्जैक्ट तारीख है, ये तारीख जरूर ध्यान रखना, हल्दी घाटी की बैटल, इस पे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अब battle started at Haldi Ghati, Haldi Ghati के अंदर जो है लड़ाई शुरू होती है। Pratap was accompanied by the Rawat Kishan Das, Bhim Singh Dodiya and Ram Ramdas Medatiya, Bhamashah Jal, Jalaman and Bhil chieftain Rana Punja etcetera. तो ऐसे बहुत सारे जो राजा थे ना वो सारे इसके फेवर में थे महाराणा प्रताप के, और सभी राजा इकट्ठे होके इधर से लड़ रहे हैं, उधर से मुगलों की सेना आ रही है, और जो राजपूत थोड़े मोटे राजा हैं वो भी उधर से आ रहे थे। The Bhils were present with arrow at the entrance of the valley at Chandra Chandawal. तो उन्होंने जो है ना एंट्रेंस पे ऐसे तीर लेके खड़े हुए हैं, भैया आजा सेना, हम ऐसे तीरों से मार देंगे तेरे को। The descendant of Afghan ruler Sher Shah Suri Hakim Khan Sur was also in his army. उसके साथ में कुछ और राजा भी जो है उसकी सेना में थे जो हार चुके थे एक्चुअल में। He was appointed commander of the army, उनको कमांडर बनाया गया था आर्मी का। A fiercely battle ensued between the two armies at Haldi Ghati. Haldi Ghati का जो जगह थी वहां पे बहुत ही भयंकर लड़ाई शुरू हो चुकी थी। Mughal army become disillusioned by Maharana Pratap से indomitable courage and enthusiasm for his army. अब जो महाराणा प्रताप ने जो अपना साहस दिखाया वहां पे, जो लड़ाई में कत्ल आम मचाना, उसको देख के डर गई भाई सेना उधर ही, पहले फुर्सत में डर ली थी वो तो सेना तो, कि ये चल क्या रहा है इधर, हम तो गए काम से, वो वाला हाल हो गया था उनका। कहाँ पे थे हम? द मुगल आर्मी बिकम, ये तो हो गया ना, and and The Mughal historian Badayuni admitted that the velocity of the attack of the Mewar army was so intense that the Mughal soldier saved life for running from the battlefield. अब ये बताते हैं, मतलब ऐसे कहीं किताब किताब से पता लगा होगा इनको बाद में, तो बताया जाता है कि उनकी जो लड़ाई की रफ्तार थी ना, मतलब एक तो होता भाई आजा तू आजा मैं मारूंगा तेरे को, तू आजा मैं मारूंगा, नहीं नहीं भाई रुक तू मैं आ रहा हूँ, रुक तू मैं आ रहा हूँ, वो वाले हाल थे भाई, भगा भगा के मारा उनको किसको? अकबर के जो सेनापति था, जो सैनिक थे वगैरह, उनको भगा भगा के वो आधे तो जब मैदान जंग को छोड़ के भाग गए, आधे सैनिक तो भाई मर लिया तो या नहीं कुछ हो रहा। Hakim Khan led Sur Harawal the front row of the army, he was the head of the arsenal of the Mewar. अब जो है कोई मतलब एक राजा था जो कि आगे की फ्रंट आर्मी रो को संभाल रहा था। मतलब होता है इसमें एक डिस्ट्रीब्यूशन होता है एक्चुअल में सेना का जो पूरा अगर स्ट्रक्चर समझोगे ना कि पहले जो आता है पहले की लड़ाई, फिर बाद वाले जो सैनिक आते हैं, फिर वो एक अटेम्प्टेड एक पूरा डिजाइन लड़ाई होती है वो। तो वही चीज़ यहाँ पे चल रही थी। He sacrificed his life in the battle of Haldi Ghati and become immortal. हमेशा के लिए अमर हो गए वो और उन्होंने अपनी जान गंवा दी, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा जो खतरनाक जो लड़ाई का जो मूड फेस करना पड़ता है वो फ्रंट रो को ही करना पड़ता है, और वो फ्रंट रो में ही थे एक्चुअल में। Maharana Pratap was heading forward killing Mughal soldier. Maharana Pratap भी आगे बढ़ते हुए जा रहे थे मुगलों को मारते हुए। Just then he attacked man Man Singh with his spear but Man Singh was saved. उसने जो है उसके ऊपर हमला करा भाले से। स्पीयर होता है भाला, वो नुकीला जो होता है, एक लट्ठा सा होता है जिसके ऊपर दोनों साइड में मेटल के वो लगते हैं, तो वो वाली चीज़। तो उससे जो है उसने मान सिंह के ऊपर अटैक करा, लेकिन मान सिंह की किस्मत बढ़िया थी, बच गया। अगर नहीं बचता तो भाई आर पार निकाल देता भाले को। His elephant escaped with him. उसका हाथी जो है मान सिंह का हाथी पे बैठा हो तो मान सिंह को लेके भाग गया भाई खुद ही। बोला तो वो तो लड़ लड़ा लिया, हम तो भाग रहे हैं, हम हमने नहीं मरना, तू जब मरना मरता रह कूद के। In this struggle Pratap believed horse Chetak was injured. और इसी लड़ाई के दौरान थोड़ा पंगा पै गया। हुआ क्या, उसका जो घोड़ा था जिसका नाम चेतक था वो घायल हो गया। Rana Punja was a brave Bhil chieftain who fought with his Bhil army at the Haldi Ghati. अब जो राणा पुंजा थे वो भी एक बहादुर योद्धा थे, वो भी बहादुरी से हल्दी घाटी के युद्ध में लड़े। Pratap treated him as brother and gave the honour of Rana. और उसको जो है राणा का जो है मतलब ऐसे पुंजा उसका नाम रहा होगा और राणा उसको as a title as a honour दिया गया, मतलब उन्होंने खतरनाक ही लड़ाई लड़ी थी। When Pratap was surrounded by the enemy soldiers, he was not upset. अब एक टाइम आता है जब महाराणा प्रताप को दुश्मनों ने चारों तरफ से घेर लिया था, मतलब सैनिकों ने। He showed great courage which confused the Mughal army. इतनी साहस से तलवार घूम रही थी वहां पे, समझ में नहीं आ रहा कि ये चारों तरफ घूमने वाले मार रहे हैं कि ये महाराणा प्रताप बीच में खड़ा होकर चारों सारों को मार रहा है। Now Maharana Pratap try to turn the battle towards the hill rather than the plain. अब उस लड़ाई को जो है ना महाराणा प्रताप ने क्या सोचा कि नीचे नीचे मैदान में चक्कर हो रहे हैं, मतलब कि लड़ाई जो है ना बढ़िया नहीं चल रही है, पहाड़ के ऊपर मोड़ने की कोशिश करी कि हम पहाड़ पे चढ़ के मारेंगे इनको फिर भग जाएंगे खुद ही। Meanwhile Jhalaman engaged the Mughal army and sacrificed his life. और इसी दौरान जो है ना इस लड़ाई में जल झालामान भी जो है शामिल हो गया और उसने अपना बलिदान भी दिया इसमें, इस पूरे रुख को मोड़ने के लिए। At the same time two Mughal chieftain followed Maharana Pratap. दो जो मुगलों के राजा थे, ये अधिकारी थे एक्चुअल में, तो उन्होंने जो है ना और महाराणा प्रताप को फॉलो करने की कोशिश करी। When Shakti Singh saw this he killed both the Mughal and embraced his brother. और अपने भाई को बचाने के लिए, अपने साथी को बचाने के लिए उन्होंने उन दोनों राजा शक्ति सिंह ने जो है ना उड़ा दिया दोनों को, जो भी मुगल उनका पीछा करने की कोशिश कर रहे थे। In this battle the morale of the Mughal soldier were so broken that they did not have the courage to chase Pratap army. जो मुगलों की आर्मी थी ना, उनकी जो मोरल्स थी, उनकी जो इच्छा थी ना, वो इतनी कमजोर हो चुकी थी, जिस हिसाब से वो पीटे थे ना, तो उस हिसाब से देख के ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो अब वापस आने वाले हैं कभी। तो ऐसे हाल हो रखे थे उनकी मुगलों की सेना के। लेकिन ऐसा नहीं था, कोई निर्णायक फैसला नहीं हो पाया कि भैया मुगल हार गए या महाराणा प्रताप जीत गया, महाराणा प्रताप हार गया, किसी का कोई फैसला नहीं हो, दोनों सेनाएं भाग गई, उधर की भी उधर की भी। क्यों भाग गई? क्योंकि दोनों फड़की पड़ी थी, किसी कोई इंजर्ड की वजह से और कुछ वैसे ही डर के भाग रहे थे। तो Maharana Pratap was deeply saddened at the death of his beloved horse. उसका जो घोड़ा था चेतक, उसकी डेथ हो गई इंजर्ड होने की वजह से। A platform built in Chetak memory still a testament of his loyalty. आज भी जो उसके घोड़े की जो है याद में कुछ बना हुआ है वहां पे। Consequences of the battle of Haldi Ghati, क्या परिणाम रहा इस लड़ाई का? देखो परिणाम तो जानना पड़ेगा ना, कुछ फर्क पड़ा भी कि नहीं पड़ा। After the battle of Haldi Ghati Pratap leadership strengthened the faith of the public. अब ये जो लड़ाई थी इसकी वजह से पब्लिक का समर्थन बहुत मिला महाराणा प्रताप को। Now Pratap has become famous as Veer Shiromani poet began to write about Maharana Pratap bravery. उसके बाद में महाराणा प्रताप की जो बहादुर, बहादुरी थी ना, उसके बारे में कवियों ने भी बहुत प्रशंसाएं करी कि भैया ऐसे छोटी सी आर्मी इतनी बड़ी आर्मी को कैसे हरा सकती है वो वगैरह, ऐसी बातें होने लगी। मतलब बहादुरी अलग लेवल पे थी। Women sang song of his valour, वो महिलाओं ने भी उनके बारे में गीत गाए, शौर्य के गुणगान के गीत गाए गए। The feeling of the self respect was starting to rise among the countryman. लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना अब जन्म लेने लग गई थी। People were freed from the shackles of slavery and started dreaming of freedom. हर कोई अब आज़ादी के सपने देख रहा था, गुलाम, गुलामी से आज़ाद होने के चक्कर में था। Pratap valour was being depicted from place to place through theatrical version. लोग ऐसे नौटंकियां करते करते दूर दूर तक इसकी प्रचल ये जो है नाम चल पड़ा था इस युद्ध का कि ऐसे ऐसे हुआ, ये हुआ, और प्रचलन में आ चुकी थी ये चीज़। Looking at the difficulty and struggling life of Rana, those Rajput kings who had accepted the subjection of the Mughal also began to feel embarrassed. अब इसके चलते क्या हुआ, जिन लोगों ने जो है ना, मतलब मुगलों के अंडर में कि हाँ ठीक है मुगल बढ़िया है, हम मुगलों को, मुगलों की जो है अधीनता स्वीकार करते हैं, जो वो राजा थे वो बुराई, बुरा फील करने लग गए कि भैया गलत कर दिया हमने, हमें महाराणा प्रताप का साथ देना चाहिए था। Such rulers now began to think to cooperate with Maharana Pratap. अब वो चाह रहे थे कि महाराणा प्रताप का समर्थन करे। Meanwhile Bhamashah the minister of Pratap ancestor meet him and hand handed over all his wealth to him. इसी बीच में जो है ना भामाशाह उनसे मिलते हैं महाराणा प्रताप से और अपनी सारी संपत्ति महाराणा प्रताप को दे देते हैं कि भैया ये लो तुम संभालो और मुगलों को उड़ा दो बस। Akbar sent Shahbaz Khan, Abdul Rahim, Abdur Rahim and Jagannath Kushwaha to fight against Pratap, but all of them had to face defeat. अब अकबर ने क्या प्लान करा, देखो हल्दी घाटी में तो कुछ डिसीजन हुआ नहीं था प्रॉपरली। अब ये जितने भी योद्धा वगैरह भेजे गए ये बेचारे हार गए सारे के सारे, कुछ बस का नहीं था। Now Pratap has adopted an aggressive policy rather than a defensive one. अब पहले क्या कर रहे थे, वो डिफेंस कर रहे थे, अपने आप को बचा रहे थे कि भैया हमारे ऊपर हमारी जगह को कब्जा ना करे। अब उसने पॉलिसी बदल ली, अब अटैकिंग पॉलिसी, हम अब हम अकबर के ऊपर हमला करेंगे ना कि हम अकबर से बचेंगे। उल्टा पॉलिसी जो है बदल दी गई थी। अब In October 1582, Pratap attacked diverse the main police station of the Mughals. मुगलों के जो मेन थाना वगैरह था ना, जो कंट्रोल करने वाला, 1582 में उसके ऊपर हमला कर दिया गया। Sultan Khan, the leader of Mughal army, called the Thanedar of seventh police station nearby had to lose his life. उसको मौत के घाट उतार दिया गया उस थानेदार को भी। Due to this the Mughal army had to flee from there. इसकी वजह से मुगलों की सेना को वहां से भागना पड़ गया। After this Pratap took control of all the nearby Mughal police station including Kumbhalgarh. Kumbhalgarh का जो पुलिस स्टेशन था उसको भी मुगलों के अंडर से जो है उन्होंने कब्जे में कर लिया महाराणा प्रताप ने। मतलब धीरे धीरे अब वो पहले तो क्या था, पहले बचा रहे थे भैया हमारे ऊपर हमला होगा तो हम करेंगे कुछ, अब नहीं, अब तो हो लिया हमला, अब, अब हम बताएंगे तुमको कि हमारे अंदर कितनी जान बची है। अब ऐसे ही होते होते दो थानों को ऊपर ऐसे उड़ा दिया गया, भगा दिया गया वहां से। Due to the repeated failure of Mughal army to the subdue Maharana Pratap, Akbar no longer had the courage to send an army against Pratap. अब जिस हिसाब से वो लड़ाइयां हारे हारते रहे ना, इस हिसाब से अकबर के पास अब दम नहीं बचा कि भाई मैं दोबारा सेना भेजूंगा, क्योंकि सेना भेजना मतलब कि पहले तो खर्चा करना पैसे का, और फिर उसके बाद में उन सैनिकों को मौत के घाट उतारने की वजह से सेना का मर जाना, ठीक है, घट जाना, सेना छोटी होगी तो भाई लड़ाई में और दिक्कत आएगी। तो धीरे धीरे सेना कमजोर हो रही थी अब अकबर की, और अकबर को डर सताने लगा महाराणा प्रताप का। Now Pratap made Chavand the new capital and started organising the neighbouring rulers. अब बाकी के जो अड़ोसी पड़ोसी थे ना उनको संभालने लग गया, उनको भी जो है अपने साथ करने लग गया, और जो है कैपिटल बनाई चा, चावंड को, ये कोई जगह होगी वहां पे। Gradually the Rajput king started cooperating with Maharana Pratap, और इसका नतीजा ये रहा जो महाराणा प्रताप के फेवर में नहीं थे राजा, राजपूत राजा, वो भी अब फेवर में आ चुके थे। Maharana Pratap under his aggressive policy recovered the fort which his father Maharana Uday Singh had lost to Akbar. अब इसी रिकवरी पॉलिसी, जो हमले की पॉलिसी था ना, इसके चलते महाराणा उदय सिंह जो कि उसके पिता थे महाराणा प्रताप के, तो उनके अंडर से जो है किला जो था, फोर्ट था, उसको कब्जा कर लिया गया था। अब उसको भी अकबर के कब्जे से जो है वापस ले लिया गया। While fighting with the Mughal army for 25 years and not getting rest due to excessive struggle in the life. 25 साल तक, ये समझो तुम, 25 साल तक लगातार मुगलों के अगेंस्ट में लड़ाइयां चलती रही चलती रही, और अपने जीवन काल में उन्होंने कभी भी शांति नहीं देखी। Maharana Pratap body had become Dilapidated. He breathed his last on the January 19, 1597 AD at the age of 57। अब महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप का जो शरीर था वो अब कमजोर हो चुका है। देखो उम्र आती है, एक जवानी आती है, जोश आता है, फिर वो कमजोर होता है। तो वैसा ही कुछ हुआ, महाराणा प्रताप का शरीर अब कमजोर होने लग गया था और जिसके चलते 19 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को सत्तावन साल की उम्र में उनका देहांत हो जाता है। Even today the ruins of the palaces and the Haveli of Bamasa can be seen in Chavand. आज भी जो है उनके बारे में आपको सुनने को मिल जाएगा, वहाँ पे जो है आप उनकी, उनको महसूस कर सकते हो, एक तरीके से कह सकते हो, उनकी कहानियाँ वगैरह वहाँ से ऐसे पता लग जाएगा तुमको। There is a memorial site for Pratap in Badoli village near Chavand. Badoli एक गाँव है चावंड के पास में, तो वहाँ पर भी जो है इनके जो है उनकी याद में कुछ स्थान वगैरह बना रखे हैं वहाँ पे भी। Ideal personality of Maharana Pratap. अब महाराणा प्रताप को जो है लोग इतना पसंद क्यों कर रहे हैं, और इवन आज भी अगर आप देखोगे तो बहुत सारे लोगों के एक हीरो है Maharana Pratap. Maharana Pratap was loved by the public due to his personality and creativity. उनकी जो पर्सनैलिटी थी, जो व्यक्तित्व था, जो उन्होंने करा, उसकी वजह से लोग उनको प्यार करते हैं। Pratap gave affection like the father to the families of the heroes who died in war. अब जो है ना महाराणा प्रताप ने जो है ना मतलब कह सकते हो कि जिस हिसाब से जो लड़ाइयाँ चलती रही और वैसे ही जो है उन्होंने अपना फेवर रखा, प्यार करते रहे, लड़ाइयों में लगे रहे वो तो अपना पूरी ज़िंदगी। Pratap return the imprisoned Mughal women safely and gave the message of women respect and protection. मुगलों के अधीन से जो है ना महिलाओं को छुड़ाया, उसके बाद में जो है लोगों को मैसेज दिया कि इज्जत करो महिलाओं की वगैरह, तो वो चीज़ें हुई। He developed the technique of environmental protection, water conservation and the construction of reservoirs. उसने जो है रिजर्वेयर बनाए, पानी को बचाओ, पर्यावरण बचाओ वगैरह, ऐसी मुहिमें या ऐसी टेक्निकें इतने सौ साल पहले चालू कर दी थी। In order to lead a cultured life he got a book like the Vyavahar Adarsh written. तो उनको जो है ना उन्होंने व्यवहार आदर्श के बारे में एक किताब लिखी कि कैसे हमारे व्यवहार होने चाहिए वगैरह, उस चीज़ के बारे में। द राज्याभिषेक पद्धति, जिसको हम कोरोनेशन मेथड कहते हैं, written by the Pratap become the model for the Indian rulers. उसके बाद में एक जो है किताब लिखी गई राज्याभिषेक पद्धति की, राज्याभिषेक कैसे हुआ, राजा पा-, राजा को अपना राजपाट कैसे चलाना चाहिए, उसके बारे में एक किताब थी। और ये किताब भी राजाओं के लिए एक मॉडल का काम करने लग गई, मतलब बहुत ही रिस्पेक्टेड राजा होना चाहिए, वो चीज़ बताती थी ये किताब। Maharana Pratap patronized music, sculptures and painting. अब महाराणा प्रताप की जो है ना म्यूजिक में महाराणा प्रताप ने संग, म्यूजिक होता है संगीत, स्कल्पचर, मूर्ति कला वगैरह होती है ना, पेंट, मूर्तियों में पेंटिंग वगैरह बनाते हैं, वो चीज़ें।
और पेंटिंग होती है जो कागज पे दीवारों पे बनाते हैं वो पेंटिंग होती है। स्कल्पचर भी वैसा ही है, बस वो थ्री डी होता है एक्चुअल में। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बनवाई थी। He protected the metal mines for the prosperity of the country. Metal mines यानी धातुएं निकालने की जो खदानें थी उनको भी सुरक्षित रखा। He gave respect to all the sect, सभी धर्मों का आदर किया उन्होंने। He gave the message of the harmony by giving respect to the chief of the tribe. कबीलों का जो है सम्मान दिया, कबीला के जो कबीलों के जो मुखिया होते थे, आदिवासी लोग जो होते थे, उनको भी सम्मान दिया। Temples like the Harihar near Udaipur show the unity of the Shaivism and Vaishnavism during his period. उसके टाइम में जो है ना शैविज्म और वैष्णविज्म, ये जो है ना दो रिलीजन चल रहे थे, साउथ साइड से आए थे इधर की साइड में फैलते फैलते। अब एक्चुअल में कुछ लोग भगवान शिव की पूजा करते थे, कुछ भगवान विष्णु की, तो ये वही है भगवान शिव को शैविज्म वैष्णविज्म। तो ऐसे जो है ना इनको भी जो है इकट्ठा किया during his period. In this way we see that patriotism, harmony of all religion, tolerance, compass, compassion, struggle of independence, adherence of the policy deal, respect for human right and women, environment, water conservation, respect masses are the evidence of the greatness of Maharana Pratap. अगर तुम देखोगे इतनी सारी चीज़ें उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कर ली, लोगों को आज़ाद कराया, सबको इकट्ठा करा, धर्मों की इज्जत करनी सिखाई, महिलाओं की इज्जत, अधिकार वगैरह के बारे में बताया, अपने पर्यावरण के बारे में बताया, एनवायरनमेंट वगैरह के बारे में, इतनी सारी चीज़ों के ऊपर उन्होंने काम करा ना, इसीलिए एक महान शासक की जो है, महान शासक के तौर पे हम उनको जानते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला है जहांगीर। जहांगीर का क्या सीन चल रहा है। अब देखो जो भी पहले के जो राजा थे, शुरुआती राजा यानी बाबर, उस बाबर के बाद कौन आया? हुमायूं, हुमायूं के बाद आया अकबर, अकबर के बाद आया जहांगीर। अब अकबर तक तो बढ़िया चल रही थी, लड़ाइयाँ चलती रही, दंगे होते रहे। उसके बाद के जो राजा थे उनके बस का कुछ भी नहीं था। अब उनके राजाओं की कहानी देख लो भाई, जहांगीर यहाँ ही टपक गया, शाहजहां भी थोड़ा थोड़ा, मतलब कुछ करा नहीं उन्होंने अपनी जिंदगी में। देखो क्या हुआ, Jahangir after the death of Akbar in 1605 AD, Salim ascended the throne as Jahangir. अब जहांगीर ने जो है राजपाट संभाल लिया। अब he was very luxuriant by nature, वो जो है बड़ा जो है मतलब ऐसे मौज की जिंदगी काटने वाला बंदा था। His royal harem has twenty wives and several concubines. उसके पास में जो है ना मतलब वो शाही हरम रखते थे वो लोग, रॉयल हरम कह रहे हैं जिसको ये लोग, यानी कि वो जो है एक ऐसी जगह होती थी महिलाओं के लिए, उसकी बीस पत्नियां थी और बहुत सारी ऐसी फालतू की पत्नियां ऐसे भरे पड़े थे भाई। He was very egoistic and was always surrounded by the sycophants. उसके बाद में जो है वो चापलूसों से हर समय घिरे रहते थे, हर अहंकारी भी थे वो, इगोइस्टिक जो कह रहे हैं। He wanted to become emperor in his father's time. वो जो है अपने पिता के शासनकाल में राजा बनना चाह रहे थे, बट ऐसा हो नहीं पाया। He got Abul Fazl killed, उसने अबुल फजल को मार डाला। Jahangir beloved wife was Noor Jahan and the influence of Noor Jahan on Governance was visible in his every decision. उसकी जो पत्नी थी नूरजहां, उसने जो है उसको पूरा ऐसे कह सकते हो काबू कर रखा था जहांगीर को। हर डिसीजन में जो है नूरजहां का जो असर था वो देखा जा सकता था। Jahangir died in 1627 AD, 1627 में उसका देहांत हो गया। करा धरा उसने कुछ है नहीं, लड़ाई हुई नहीं। He executed the fifth Sikh Guru Arjun Dev. After that the son of Arjun Dev and the sixth guru of Sikh Shri Hargobind Singh organise the Sikh as a military power. अब क्या हुआ, जहांगीर ने जो है ना, जो पांचवा सिखों का पांचवा गुरु था गुरु अर्जुन देव, उसकी हत्या करवा दी और उसके चलते जो है फिर उसका बेटा जो था और आगे आने वाले जो गुरु थे गुरु हरगोविंद सिख सिख गुरु थे, उन्होंने मिलके जो है एक मिलिट्री पावर बनाई, सैन्य शक्ति बनाई कि भैया देखेंगे आगे क्या करना है इसका प्लान या फिर क्या ही करना है इन फ्यूचर इनके साथ में, मुगलों के साथ में। अब आगे बढ़ते हैं शाहजहां पे, अगला जो राजा है इनका, यानी कि उस जो जहांगीर था उसका बेटा था ये, ठीक है। Jahangir son Shahjahan ascended the throne in 1628 AD। अब ये राजपाट संभालने लगा 1628 में, अ, 27 होना चाहिए था वैसे, ये 28 कहाँ से आ गया यार, 1627 जब लिखा हुआ है, आई थिंक प्रोबेबली कोई एरर हो गई होगी टाइपिंग की। He was very ambitious and has had revolted during his father time to become the ruler. उसने जो है राजा बनने के लिए अपने पिता के टाइम में ही विद्रोह कर दिया कि बापू मेरे को राजा बनना है। शाहजहां लैक्ड टॉलरेंस। अब शाहजहां ने जो है ऐसे शांति से काम करता नहीं था, उसको अपना ही स्वैग चल रहा था भाई। He religiously adhered to Islam, Islamic customs. In his time temples in Banaras, Prayagraj, Kashmir, Gujarat were demolished. उसके टाइम में जो शाहजहां का टाइम था उसके टाइम में जो है ना बहुत सारे मंदिरों को तबाह कर दिया गया, क्योंकि उसको तो अपने धर्म से, धर्म को फैलाने से फुर्सत ही कहाँ थी। Raja Jaswant Singh of Jodhpur and Raja Jai Singh of Jaipur were his मानस, मानस, मनसबदार। तो ये जो है राज, दो राजा जो है अलग अलग जगह ये मनसबदार थे उनके। Although he did not remove Hindu, Hindus from the position but did not give them high position इधर। उसने हिंदुओं को मारने पीटने की कोशिशें नहीं करी, उसने उनको बस बड़ी ताकतें, बड़े अधिकार जैसे कि सेनापति, बड़ा अधिकारी, वो बनने से रोके रखा, छोटे काम उनको दे देता था वो। In 1657 AD, Shahjahan fell ill, due to which the war of succession started among his four sons, Dara, Shuja, Murad and Aurangzeb. अब क्या हुआ, जैसे ही जो है ना उसका ये जो शाहजहां है बीमार हुआ, उसके चार बेटे थे एक्चुअल में, ठीक है, ये उनके नाम है दारा, सूजा, यहाँ थोड़ा मिटा देता हूँ मैं, दारा, सूजा, मुराद एंड औरंगजेब, ये चार बेटे थे। जैसे ही उसका पिता बीमार हुआ, लड़ाई शुरू हो गई, मैं राजा बनूंगा, मैं राजा बनूंगा। Shahjahan wanted to place Dara Shikoh on the throne who was religiously tolerant and genius. तो जो है ना, जो पिता थे, जो शाहजहां थे, वो चाहते थे दारा शिकोह जो है राजा बने, लेकिन एक्चुअल में पंगे कुछ और ही चल रहे थे। He had translated the Upanishad into Persian but Aurangzeb defeated all the brothers and killed them.
अब औरंगजेब ने क्या करा कि उसने जो है ना सारे जो भाई थे उसके, खुद के भाई, उनको मार डाला और खुद राजा बन गया। Put his father in prison and become emperor. अपने पिता को, क्योंकि वो बच गया भाई, बीमार तो हो गया था लेकिन बच गया जिंदा, उसको जेल में ठूस दिया और मैं बन गया राजा औरंगजेब। ऐसे बना औरंगजेब राजा। अब औरंगजेब का देख लो तुम, लास्ट टॉपिक है बस ये, बोरियत, थोड़ी सी बोरियत आने लगती है जब ये कुछ नहीं करते राजा। Aurangzeb become emperor in 1658 AD by winning the war of succession and imprisoned his father. पिता को जेल में ठूसने के बाद सोलह सौ अट्ठावन में वो राजा बना। He was a staunch Sunni Muslim, वो एक कट्टर मुसलमान था। कट्टर मुसलमान का मतलब कह सकते हो कि उसको अपने धर्म के अलावा कुछ भी नहीं दिखता था। He reversed Akbar tolerant religious policy and Rajput friendly policy. Aurangzeb ने क्या करा, जो भी सुविधाएं की सुविधा दे रखी थी लोगों के ऊपर, जजिया टैक्स हटा रखा था अकबर ने, हटा दिया था ना, और लोगों के साथ मित्रता की पॉलिसी थी वो सारी हटा दी। भाई निकलो, हमें मुसलमान मुसलमान जिंदाबाद, वो वाला काम हो गया इसके टाइम में। और जो है जितनी भी अच्छी पॉलिसी थी सारी हटा दी इसने। Re impose the pilgrimage, jizya tax, removed Hindus from high positions, prohibited religious fairs, broke the temples of Banaras, Mathura and built mosque there. उसने क्या करा, बहुत सारे मंदिर अलग अलग जगह मंदिर तुड़वा दिए, जो हिंदू लगे हुए थे नौकरियों पे उसके जो है शासनकाल के दौरान में उनको निकलवा दिया सारों को, मतलब ऐसे कह सकते हो जजिया टैक्स भी लगवा दिया, जो जो उसके बस का था ना कि हिंदुओं को हटा दो, मुसलमान मुसलमान जिंदाबाद करना है, तो वो सारे काम इसने करे थे। Which resulted in the revolt of Jat, Sat, Satnami, Maratha, Rajput, Sikh and Bundel. अब इसका रिजल्ट ये रहा कि सारे जितने भी लोग थे जो हिंदू थे, जाट थे, सतनामी थे, मराठे, सारे लोग मिल के बजा दी इसकी। He killed the ninth Sikh Guru Tej Bahadur, Tegh Bahadur. तो उसने जो है नौवा सिखों का गुरु था जो तेग बहादुर, उसको भी मार दिया। His policies and actions resulted in the decline of Mughal dynasty and the Mughal Empire disintegrated with his death in 1707 AD. 1707 में जैसे उसकी मौत हुई और Mughal empire tata bye bye हो गया। Although the Mughal continued to rule till 1857। अब ऐसा नहीं है कि वो पूरा खत्म हो गया मुगलों का एम्पायर, कुछ बचा ही नहीं मुगलों के नाम पे, ऐसे तो चलने को अठारह सौ सत्तावन तक भी चलता रहा, लेकिन उनके बस का कुछ नहीं था, बस वो ऐसे ही थे जैसे कि पड़ोस के गाँव में जो एक मुखिया सा हो जाता है, बस वही काम छोड़ा था उनका, बाकी कुछ बस का था नहीं उनके। तो अब Their power remained confined to Delhi only. उनकी जो ताकत थी वो सिर्फ दिल्ली तक रह गई थी, वो बाहर के किधर के भी इलाके में पैर तक नहीं रख सकते थे। The subsequent eleven Mughal ruled proved weak. अब ग्यारह मुगल जो थे वो कमजोर निकले आगे के जो आते रहे छोटे छोटे से राजा। The Marathas emerged as a power in India in the eighteen century and dominated Delhi for years. उसके बाद आई थी मराठा पावर। मराठा पावर ये तुमको याद होगा, छत्रपति शिवाजी की कहानी जब पढ़ोगे ना तब समझ में आएगा वो मराठा पावर कैसे डोमिनेट हुई थी इंडिया में। तो मराठा पावर जो है ना पूरी बढ़ने लगी और दिल्ली में भी लंबे अरसे तक उन्होंने राजपाट संभाला और मुगलों के कुछ भी करने नहीं दिया गया। मुगल बेचारे खत्म ही हो गए, अब मुगलों के बस का कुछ नहीं बचा था। मतलब जो मेन कहानी है ना तुमको इस पूरे चैप्टर में से, अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता देता हूँ अगर तुमको पढ़ने याद रखने हो तो। देखो, एक तो तुमको जो है अकबर के साथ में जो लड़ाई हुई, हल्दी घाटी की लड़ाई जो थी, हल्दी जो महाराणा प्रताप के साथ हुई थी, उस वो कैसे हुई, मतलब वो वार के बारे में एक्सप्लेन करना, वो उस चीज़ें के बारे में क्वेश्चन पढ़ लेना। एक रहेगा आपका जो है, एक और टॉपिक था यार, कौन सा था, हाँ पानीपत की लड़ाई, पानीपत की पहली लड़ाई, पानीपत की दूसरी लड़ाई, ये दो तीन क्वेश्चन तो मैंने बता दिए हैं जो कि बहुत काम के हैं, पढ़ लेना इनको तो अच्छे से, ठीक है। इस चैप्टर से मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यही रहेंगे, बाकी जो है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखोगे वहां पर और भी बाकी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है ना। देखो चैप्टर बड़ा था, डिटेल में कराने में टाइम लगता है, ठीक है। अब किसने वीडियो लास्ट तक देखी है कमेंट करना मेरे को, मेरे को भी खुशी हो गई यार कि हाँ मैंने मेहनत करी और आपने वीडियो पूरी लास्ट तक देखी है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।